नमस्कार दोस्तों, आज का जो वीडियो है digestion and Absorption का One Shot video होगा। NCERT की NCERT की हर एक आपकी लाइन क्लियर हो जाएगी। इजी वे के अंदर अपन करने वाले हैं पूरे चैप्टर को, अच्छे से पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं digestion and Absorption. जो इंट्रोडक्शन है चैप्टर के अंदर, जो NCERT के अंदर दे रखा है, उसी को अपन ने यहाँ लिख रखा है बिल्कुल इजी तरीके के अंदर, ठीक है। वो पूरा पैराग्राफ यहाँ आपका यहाँ क्लियर होने वाला है। तो देखते हैं, फूड जो है, अपन फूड इंटेक करते हैं, उसके दो कंपोनेंट होते हैं, ठीक है। एक होता है मेजर कंपोनेंट और एक होता है माइनर कंपोनेंट। अब मेजर फूड के अंदर मेजर कंपोनेंट कौन से होने चाहिए और माइनर कंपोनेंट कौन से होने चाहिए वो देख लेते हैं। फूड के अंदर जो मेजरली जो चीज़ है वो क्या होनी चाहिए, कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए, प्रोटीन होनी चाहिए और फैट होना चाहिए, ठीक है। जो मेजर कंपोनेंट है फूड के अंदर, जो मेजर कंपोनेंट है, मतलब ज़्यादा ज़्यादा चीज़ क्या होनी चाहिए फूड के अंदर, कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है, प्रोटीन ज़्यादा होनी चाहिए और फैट ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। विटामिन्स और मिनरल्स हैं, ये क्या है, माइनर कंपोनेंट है, ठीक है। फिर अपन आगे बात करते हैं, अब जब अपन फूड को खाते हैं, ठीक है, जब फूड को खाते हैं तो वो कैसा होता है, बायो मैक्रो मॉलिक्यूल, ठीक है। जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो बड़े बड़े मॉलिक्यूल होते हैं, ठीक है। अब जो बड़े मॉलिक्यूल हैं उनको अपन डायरेक्ट डाइजेस्ट नहीं कर पाते, ठीक है, डायरेक्ट अपन उनको काम में नहीं ले सकते। तो उनको काम में लेने के लिए देखो, कोई चीज़ इतनी बड़ी है उसको अपन काम में नहीं ले सकते, तो उसके लिए अपन को क्या करना पड़ेगा, उसको तोड़ना पड़ेगा, ठीक है। उसको छोटा-छोटा कर लेंगे तो फिर अपन उसको, अ, काम में ले सकते हैं, अपनी बॉडी काम में ले लेगी। तो जो बायो मैक्रो मॉलिक्यूल्स हैं उनका ब्रेकडाउन होगा, ठीक है, ब्रेकडाउन होगा। बायो मैक्रो मॉलिक्यूल क्या है, फूड है, ठीक है। फूड का क्या करेंगे अपन, ब्रेकडाउन। ब्रेकडाउन कैसे करेंगे, मैकेनिकल तरीके से करेंगे और बायोकेमिकल तरीके से करेंगे, ठीक है। फूड का ब्रेकडाउन करेंगे। फूड क्या है, बायो मैक्रो मॉलिक्यूल है, बड़े मॉलिक्यूल हैं, उनको अपन डायरेक्ट डाइजेस्ट नहीं कर सकते, ठीक है, डायरेक्ट उनको काम में नहीं ले सकते अपन, तो उसके लिए क्या करेंगे, उसका ब्रेकडाउन करेंगे, मतलब उसको अपन तोड़ेंगे। और तोड़ेंगे कैसे, मैकेनिकल और बायोकेमिकल, दो प्रोसेस अपन उससे, आ, दो प्रोसेस अपन यूज में लेंगे और फूड को तोड़ेंगे, ठीक है। ये जो फूड बायो मैक्रो मॉलिक्यूल को सिंपल सब्सटेंस के अंदर, मतलब जो बायो मैक्रो मॉलिक्यूल को सिंपल सब्सटेंस के अंदर तोड़ने की प्रोसेस को ही क्या बोलते हैं, digestion, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है ना, कोई इशू नहीं होना चाहिए। बायो मैक्रो मॉलिक्यूल्स जो हैं उनको ब्रेकडाउन करना पड़ेगा, क्योंकि बायो मैक्रो मॉलिक्यूल्स को अपन डायरेक्ट काम में नहीं ले सकते, ठीक है, छोटा-छोटा करना पड़ेगा। तो छोटा-छोटा करना पड़ेगा तो उसके लिए क्या करना होगा, उसको तोड़ना पड़ेगा। तोड़ेंगे कैसे, मैकेनिकल मैकेनिकल तरीके से और बायोकेमिकल तरीके से। केमिकल्स का भी यूज करेंगे और मैकेनिकल यूज भी करेंगे, ठीक है। और इसी तोड़ने की प्रोसेस को अपन क्या बोलते हैं? digestion, ठीक है। digestion क्या है? बायोमैक्रोमोलिक्यूल्स को सिंपल सब्सटेंस के अंदर कन्वर्ट करना ही digestion होता है, ठीक है। अब अपने पास आ गए सिंपल सब्सटेंस तो आ गए, अपन ने बायोमैक्रोमोलिक्यूल तोड़ लिए, अब अपने पास है सिंपल सब्सटेंस। जो सिंपल सब्सटेंस है उनको अपन एब्जॉर्ब कराएंगे, ठीक है। एब्जॉर्ब कर, एब्जॉर्ब हो जाएंगे वो किसके अंदर? एब्जॉर्ब होकर चले जाएंगे कहाँ पर? ब्लड के अंदर, ठीक है। ब्लड के अंदर जाएंगे, एब्जॉर्ब होकर वो ब्लड के अंदर चले गए। सिंपल सब्सटेंसेस हैं वो एब्जॉर्ब होंगे और कहाँ चले जाएंगे फिर? ब्लड के अंदर। तो सिंपल सब्सटेंस का एब्जॉर्ब होना, ठीक है, सिंपल सब्सटेंस का एब्जॉर्ब होना ही क्या होता है? Absorption. digestion क्या होता है? बायोमैक्रोमोलिक्यूल्स का सिंपल सब्सटेंस के अंदर टूटना digestion होता है, और सिंपल सब्सटेंसेस का एब्जॉर्ब होना क्या होता है? Absorption, ठीक है। अब जो एब्जॉर्ब होकर जो सिंपल सब्सटेंसेस ब्लड के अंदर गए हैं, ठीक है, ब्लड के अंदर गए हैं, अब उनको ब्लड के अंदर तो चले गए, लेकिन अब ब्लड से वो टिश्यूज और सेल्स के पास जाएंगे, ठीक है, तभी तो वो काम में आएगी। तो टिश्यूज और सेल्स के पास जाना ही क्या होता है? एसिमिलेशन, ठीक है। ये तीन जो टर्म है वो आपको या समझ में आ जानी चाहिए। digestion क्या होता है? बायोमैक्रोमोलिक्यूल का सिंपल सब्सटेंसेस के अंदर टूटना क्या होता है? digestion, ठीक है। सिंपल सब्सटेंसेस का एब्जॉर्ब होना Absorption, और जो एब्जॉर्ब्ड जो ब्लड के अंदर जो एब्जॉर्ब हुआ है, ब्लड स्ट्रीम के अंदर चला गया है जो सिंपल सब्सटेंसेस, अब उनका टिश्यूज तक डिस्ट्रीब्यूशन होना वो क्या होता है? एसिमिलेशन। यहाँ तक कोई इशू नहीं है। ये हो गया अपना इंट्रोडक्टरी पार्ट, ठीक है। अब बात करते हैं digestivesystem की। digestivesystem जो है वो दो पार्ट से मिलकर बना हुआ होता है। एक होता है अपना एलिमेंट्री कैनाल और दूसरा है एसोसिएटेड ग्लैंड्स। एसोसिएटेड ग्लैंड्स दो पार्ट से बना हुआ है, एलिमेंट्री कैनाल और एसोसिएटेड ग्लैंड्स। एलिमेंट्री कैनाल तो क्या है? अपनी पूरी गट है जो माउथ से लेकर एनस तक एक मतलब एक ट्यूब है, ठीक है, जो माउथ से लेकर एनस तक एक पूरी ट्यूब है। इसके अंदर अपन यहाँ से खाना डालते हैं, ठीक है, ये और फिर अनडाइजेस्टेड जो वेस्ट है वो नीचे से निकल जाता है, ठीक है, एनस से रिमूव हो जाता है। ये पूरी एक ट्यूब है, ठीक है। इसके अंदर जो ग्लैंड्स हैं वो मेजर रोल प्ले करते हैं। इसके अंदर अपन ने खाना डाला और यहाँ पर अलग-अलग जो, अ, अपनी ग्लैंड्स हैं वो अलग-अलग सिक्रीट करती हैं, अलग-अलग जूसेस सिक्रीट करती हैं और अलग-अलग एंजाइम सिक्रीट करती हैं। उनसे क्या होता है, जो खाना है वो जो अब मैंने क्या बताया आपको कौन कौन सी दो प्रोसेस होती है, मैकेनिकल और बायोकेमिकल। ये जो बायोकेमिकल प्रोसेस है इसके अंदर कौन काम में आता है, जो ग्लैंड्स हैं वो काम करती हैं किसके अंदर, बायोकेमिकल प्रोसेस के अंदर। तो digestivesystem किससे बना हुआ होता है, सिंपल सी बात ये है, digestivesystem जो है वो alimentary canal, alimentary, alimentary canal canal plus associated glands से बना हुआ होता है, ठीक है, एसोसिएटेड ग्लैंड्स, ठीक है, दो चीज़ों से मिलकर पूरा अपना digestivesystem बना हुआ होता है, ठीक है। इतना ध्यान में रख लिया। फिर अपन अलग-अलग पार्ट्स अपन देखेंगे एलिमेंट्री कैनाल के, एलिमेंट्री कैनाल के अलग-अलग पार्ट्स देखेंगे और जो एसोसिएटेड ग्लैंड्स, ग्लैंड्स कौन कौन सी हैं वो चीज़ भी अपन देख लेंगे, ठीक है। एलिमेंट्री कैनाल को समझ लेते हैं अब, ठीक है। एक ट्यूब जा रही है, देखो ये ट्यूब जो है ये जा रही है नोज से, ठीक है, ये क्या है, नेजल चैम्बर, नेजल चैम्बर, ठीक है। और ये जा रही है माउथ से, ये देख लो ये माउथ हो गया अपना, माउथ है, और एनसीईआरटी के अंदर लिख रखा है mouth leads to buccal cavity, ये क्या होगी, oral cavity, oral cavity, oral cavity और बक्कल केविटी, ठीक है, बक्कल, बक्कल केविटी, ठीक है, यहाँ तो कोई इशू नहीं है। अब जो नेजल चैम्बर है, जो ये, ये नेजल जो नाक से जो पाइप निकलता है नेजल चैम्बर वाला, ये और ये जो माउथ से जा रहा है, ये एक ही ओपनिंग के अंदर, एक ही पाइप के अंदर कनेक्ट हो जाएंगे दोनों, ठीक है। वो जो एक पाइप के अंदर कनेक्ट होंगे उसको अपन बोलेंगे फेरिंग्स, ठीक है, फेरिंग्स। फेरिंग्स जो है वो कॉमन पैसेज है फॉर फूड एंड एयर, जो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे फेरिंग्स, फेरिंग्स जो है वो कॉमन पैसेज है, common passage, common passage, passage for food and air. Food और एयर के लिए जो फेरिंग्स है वो कॉमन पैसेज है, ठीक है। यहाँ पर एक स्ट्रक्चर होता है, आप देख सकते हो मिरर के अंदर, अगर आप अपना मुंह खोलकर मिरर के अंदर देखोगे तो यहाँ पर आपको एक, अ, स्ट्रक्चर लटकता हुआ दिखेगा, उसको बोलते हैं अपन यूवुल्वा, यूवुल्वा, ठीक है। अब ये यूवुल्वा काम क्या आता है, यूवुल्वा काम ये आता है, जब आप खाना खाते हो तो जो यू, ये यूवुल्वा है ये ऊपर की तरफ हो जाता है और जो नेजल चेम्बर है उसको कवर कर लेता है, ठीक है, ताकि खाना जो है वो नीचे की तरफ, जो खाना है वो नीचे की तरफ चला जाए, ठीक है। अब ये जो एक पाइप नेजल चेम्बर से आया अपना और एक आया माउथ से, ठीक है, कोई इशू नहीं है। फिर ये आकर कहाँ ओपन हुए, फेरिंग्स के अंदर जो एक बड़ा पाइप होगा, कॉमन पाइप है जो फूड और एयर के लिए कॉमन पैसेज हो गया, फेरिंग्स के अंदर आकर ओपन हो गए। अब आगे देखो दो पाइप हैं, अगर आगे देखो दो ट्यूब है, दो ट्यूब कौन कौन सी है, ये, ये जो है ये क्या है, ट्रेकिया, ट्रेकिया या फिर और विंड पाइप, विंड पाइप, ठीक है। ट्रेकिया, इसके अंदर क्या जाएगा, इसके अंदर अपनी एयर, एयर जाएगी, ठीक है, जो कहाँ से आएगी, नेजल चैम्बर से, ठीक है। और ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो ट्यूब है, ये क्या है, ईसोफेगस, ठीक है, ईसोफेगस। ईसोफेगस के अंदर क्या जाएगा, ईसोफेगस के अंदर जाएगा फूड, जो कि कहाँ से आएगा, माउथ से, ठीक है। ध्यान में रखना, ट्रेकिया, ट्रेकिया क्या है, विंड पाइप है, इसके अंदर हवा जाएगी जो कि आएगी नेजल चैम्बर से। और जो ईसोफेगस है ये क्या है, फूड पाइप है, ठीक है। फूड पाइप के अंदर जो खाना है वो कहाँ से आएगा, माउथ से। यहाँ तक कोई इशू नहीं है। फिर यहाँ पर ये जो ओपनिंग है, यहाँ पर एक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, इसको बोलते हैं अपन एपिग्लोटिस, एपिग्लोटिस, ठीक है, इसको बोलते हैं अपन एपिग्लोटिस, ठीक है। जो ट्रेकिया की ओपनिंग होती है वो इस ट्रेकिया की ओपनिंग को बोलते हैं ग्लोटिस, ग्लोटिस। और जो ईसोफेगस की जो ओपनिंग होती है उसको बोलते हैं गलेट, उसको बोलते हैं गलेट, ठीक है। अब जब अपन, जब अपन खाना खाते हैं, जब भी अपन खाना खाते हैं तो क्या होता है, ये जो एपिग्लोटिस है ना, एपिग्लोटिस, एपिग्लोटिस जो है, ध्यान से सुनना, जब भी अपन खाना खाते हैं उस टाइम पे एपिग्लोटिस जो है वो ग्लोटिस को बंद कर लेता है। नहीं तो क्या होगा, अगर ये बंद ना करे तो क्या होगा, खाना यहाँ से आया, क्योंकि फिर दोनों नाक से भी यही पाइप आ, ना, नाक से जो पाइप आ रहा है वो भी कहाँ ओपन हो रहा है, फेरिंग्स के अंदर ओपन हो रहा है, मुंह से जो आ रहा है वो भी फेरिंग्स के अंदर ओपन हो रहा है। तो खाना जो है ज़रूरी है क्या कि ईसोफेगस के अंदर ही जाएगा, वो ट्रेकिया के अंदर भी तो जा सकता है। तो ट्रेकिया के अंदर जाएगा, ट्रेकिया के अंदर ना जाए वो ईसोफेगस के अंदर ही जाए, इसलिए जो एपिग्लोटिस है वो ग्लोटिस, जो ओपनिंग ऑफ ट्रेकिया, जो एपिग्लोटिस है वो ट्रेकिया की ओपनिंग को बंद कर लेती है, ठीक है। ट्रेकिया की जो ओपनिंग है ग्लोटिस उसको बंद कर लेती है। अब आपने देखा होगा कई बार अपन खाना खाते टाइम बात करते रहते हैं, तो उस टाइम पे क्या होता है, जो ग्लोटिस है वो सोचते बंद करूं कि ना करूं, बंद करूं कि ना करूं, तो कंफ्यूज हो जाती है वो, तो बीच में रह जाएगी, तो खाना कहाँ चला जाएगा, अंदर चला जाएगा, इसके अंदर, ट्रेकिया के अंदर। और फिर क्या आती है, वो जैसे ही अंदर जाता है तो फिर खांसी आने लग जाती है, ठीक है। तो ये एपिग्लोटिस कवर करती है ग्लोटिस को। और फिर ये गलत क्या होगी, ईसोफेगस की ओपनिंग है, ठीक है। ईसोफेगस के अंदर खाना आ गया। अब अपन ईसोफेगस को आगे कंटिन्यू करते हैं। तो ईसोफेगस है वो कहाँ कनेक्ट होगी, वो कनेक्ट होगी स्टोमक से। अब स्टोमक के जो है वो पार्ट्स हैं, ये जो ऊपर वाला जो पार्ट है ना, ये क्या है, फंडस, ठीक है, फंडस। और ये जो है ये कौन सा पार्ट है, कार्डियक, ठीक है, कार्डियक। और ये जो है ये क्या है, बॉडी, ठीक है। और ये क्या है, पाइलोरिक, पाइलोरिक, ठीक है, यहाँ तो कोई इशू नहीं है। जो ईसोफेगस है वो कहाँ कनेक्ट हो रही है? स्टोमक से कनेक्ट हो रही है। स्टोमक के कितने पार्ट हैं? चार पार्ट हैं, fundus, fundic region, cardiac region और बॉडी और पाइलोरिक रीजन, ठीक है। अब जो पाइलोरिक रीजन है ये कहाँ कनेक्ट होगा? ये कनेक्ट होगा ड्यूडेनम से, ठीक है। अब जो पाइलोरिक रीजन है ना, पाइलोरिक रीजन है वो कहाँ कनेक्ट होगा? C shaped duodenum, C shaped duodenum, ठीक है। सी शेप्ड का, सी शेप का एक स्ट्रक्चर है ड्यूडेनम, ठीक है। ड्यूडेनम का किसका स्ट्रक्चर है? स्मॉल इंटेस्टाइन का। और जो ड्यूडेनम है, ड्यूडेनम के बाद में क्या आएगा? कोइल्ड स्ट्रक्चर। ड्यूडेनम के बाद में क्या आएगा? एक कोइल्ड स्ट्रक्चर आएगा, कोइल्ड स्ट्रक्चर आएगा जीजेनम, ठीक है। जीजेनम के बाद में एक हाईली कोइल्ड स्ट्रक्चर आएगा इलियम, ठीक है। यहाँ तो कोई इशू नहीं है। पाइलोरिक रीजन हो गया, स्टोमक का जो पाइलोरिक रीजन है वो किससे कनेक्ट होगा? ड्यूडेनम से, ड्यूडेनम से, ठीक है। ड्यूडेनम, और ड्यूडेनम कैसा है? सी शेप्ड स्ट्रक्चर है, सी शेप्ड स्ट्रक्चर है, कोई इशू नहीं है। अब ड्यूडेनम के बाद में क्या आएगा? जीजेनम, ठीक है, जीजेनम, जीजेनम, ठीक है। और जीजेनम के बाद में एक हाईली कोइल्ड स्ट्रक्चर आएगा इलियम, ठीक है, इलियम। अब मैं एक चीज़ आपको यहाँ क्लियर कर देता हूँ कि अपन ने पहले क्या देखा अपन ने पास, और माउथ आया, माउथ एक सीक्वेंस आप देख लो, माउथ, माउथ कहाँ गया? ओरल कैविटी के अंदर, ओरल कैविटी या फिर बक्कल कैविटी, ओरल कैविटी या फिर buccal cavity, buccal cavity. Oral cavity के बाद में क्या आया? फेरिंग्स, फेरिंग्स, ओरल कैविटी के बाद में चलो ले लो फेरिंग्स भी ले लो, फेरिंग्स, फेरिंग्स, फेरिंग्स के बाद में क्या आया? इसोफेगस, इसोफेगस, इसोफेगस के बाद क्या आया? स्टोमक, स्टोमक, ठीक है, स्टोमक, स्टोमक के बाद में क्या आया? स्टोमक के बाद में अपन क्या पढ़ रहे हैं? ड्यूडेनम, ड्यूडेनम, ड्यूडेनम के बाद में अपन क्या पढ़ रहे हैं? जीजेनम, जीजेनम, जीजेनम के बाद में अपन क्या पढ़ रहे हैं? इलियम, ठीक है। ये पूरा सीक्वेंस मैं बता रहा हूं आपको कौन सा कब आएगा, ये अपन एक बार वापस भी करेंगे, ठीक है। ये जो पूरा है ड्यूडेनम, जीजेनम और इलियम, ये तीनों पार्ट किसके हैं? ये तीनों पार्ट हैं स्मॉल इंटेस्टाइन के, ध्यान में रखना, स्मॉल इंटेस्टाइन के। ड्यूडेनम, जीजेनम और इलियम किसके पार्ट है? स्मॉल इंटेस्टाइन के पार्ट है। अपन कहाँ तक आ गए? इलियम तक आ गए, मतलब अपनी स्मॉल इंटेस्टाइन तो कंप्लीट हो गई भैया। अब अपन आगे चलेंगे, ठीक है, अपन आगे चलेंगे। अब जो इलियम है वो कहाँ कनेक्ट होता है? इलियम जो है वो कनेक्ट होता है एक ब्लाइंड सेग स्ट्रक्चर से, एक ब्लाइंड सेग स्ट्रक्चर से। ब्लाइंड सेग क्या होता है?
एक ब्लाइंड सेक स्ट्रक्चर से। और ब्लाइंड सेक क्या होता है, आपने वो थैले नहीं देखे होंगे क्या कि जो नीचे से बंद होते हैं और ऊपर से जो मतलब शॉपिंग बैग देख लो आप, ठीक है, मतलब एक साइड से खुले होते हैं और एक बाकी बंद होते हैं, उनको आ, वो वो जो स्ट्रक्चर होता है वो ब्लाइंड सेक होता है, ठीक है। ब्लाइंड सेक मतलब जो अपने शॉपिंग बैग लेके आते हैं, जो पेपर बैग या फिर जो भी क्लोथ बैग जो भी होता है अपना, जो शॉपिंग के लिए लेके जाते हैं, वो वाला जो बैग होता है ना, जो कपड़े का बैग होता है, वो वाला जो बैग होता है ना, एक साइड से खुला होता है, ऊपर से मुंह खुला होता है, नीचे से सारा बंद रहता है, वो वाला बैग क्या होता है, वो क्या, वो जो स्ट्रक्चर होता है वो ब्लाइंड सेक होता है। तो ये जो ब्लाइंड सेक स्ट्रक्चर है ये क्या है, सीकम, ठीक है, ये क्या है, सीकम, ये क्या है, सीकम। यहाँ तक कोई इशू नहीं है। और सीकम से एक स्ट्रक्चर निकलता है, ठीक है, सीकम से एक स्ट्रक्चर निकलता है जिसको बोलेंगे अपन अपेंडिक्स, ठीक है, appendix, vermiform appendix, vermiform appendix, appendix, vermiform appendix. अब ये जो वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स है ये आपको पता है वेस्टिजियल है, ठीक है, वेस्टिजियल है, ओके। और ये जो सीकम है, सीकम है, ये क्या होस्ट करता है, symbiotic micro organism, symbiotic micro organism host करता है, ठीक है। और ये कैसा है, ब्लाइंड सेक स्ट्रक्चर है, ब्लाइंड सेक है, ठीक है, यहाँ तक कोई इशू नहीं है, ठीक है। सीकम तक आ गया। अब ये जो इलियम तक किसका पार्ट था, स्मॉल इंटेस्टाइन का, सीकम किसका पार्ट है, लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है, ठीक है। अब अपन इस स्ट्रक्चर को आगे बढ़ाते हैं कलर चेंज करके, इसको भी मैं ग्रीन कलर से ही कर देता हूँ। सीकम हो गया ये, ये हो गई अपनी वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, ठीक है। ये मैं एक बार आपको मिटा देता हूँ यहाँ पे, यहाँ से ये लेबलिंग एक बार मैं हटा रहा हूँ। ये जो स्ट्रक्चर है ये क्या है, ascending colon, ascending, ascending colon, ठीक है। ये ऊपर की तरफ जा रही है असेंडिंग कोलोन, ये जो ऊपर से ये जो ट्रांसवर्स जा रही है, ट्रांसवर्स जा रही है, ये क्या है, ट्रांसवर्स कोलोन, ठीक है, इजी है बिल्कुल, ट्रांसवर्स कोलोन, ठीक है। अब ये नीचे की तरफ आ रही है डिसेंडिंग कोलोन, ठीक है, डिसेंडिंग कोलोन, डिसेंडिंग कोलोन, ठीक है। अब ये जो स्ट्रक्चर है ये कौन सी होगी, जो एस शेप्ड स्ट्रक्चर बना रही है ये क्या है, सिग्मोइड कोलोन, सिग्मोइड कोलोन, और ये जो नीचे है ये क्या हो गया, रेक्टम, रेक्टम, और ये हो गया एनस, ठीक है। अब ये जो आपने पार्ट देख लिए ये किसके पार्ट है, ये जो पार्ट है ये है लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट है, ठीक है। लार्ज इंटेस्टाइन ये कौन कौन से पार्ट है इस टेबल के अंदर आप देख सकते हो। यहाँ पर इलियम के बाद में आया सीकम, सीकम, उसके बाद में कोलन, कोलन, और उसके बाद में क्या आया रेक्टम, रेक्टम। कोलन के अंदर वो आपको पता ही है असेंडिंग कोलन, डिसेंडिंग कोलन और ट्रांसवर्स कोलन, ठीक है, और सिग्मोइड कोलन। और ये जो चारों हैं, ये जो तीनों हैं, सॉरी, ये जो तीनों हैं ये क्या है, लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट है, लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है। तो ये अपना जो एलिमेंट्री कैनाल वाला जो पोर्शन है कहाँ कहाँ पे कौन सा होगा वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया। एक बार मैं वापस रिपीट कर देता हूँ। ऊपर से निकले दो पाइप, एक नेजल चेंबर से निकला, एक माउथ से, दोनों कहाँ ओपन हुए, एक कॉमन पाइप के अंदर जो क्या है फेरिंग्स, ठीक है, फेरिंग्स। और फेरिंग्स जो है वो कॉमन पैसेज है फॉर फूड एंड एयर। अब जो फेरिंग्स है वो कहाँ जाएगा, दो पाइप आ गए वापस, एक आ गया ट्रेकिया या फिर विंड पाइप और एक आ गई ईसोफेगस, ठीक है। अब जो ट्रेकिया है वो कहाँ जाएगा, लंग्स के अंदर जाएगा, सबको पता है। और जो ट्रेकिया की जो ओपनिंग है वो क्या होती है, ग्लोटिस होती है। इसको कवर कौन करता है, इपीग्लोटिस। खाना खाते टाइम इपीग्लोटिस ग्लोटिस को कवर कर लेती है ताकि खाना ट्रेकिया के अंदर ना जा पाए और इसोफेगस के अंदर ही जाए। जो इसोफेगस की जो ओपनिंग होती है वो क्या होती है, गलट, ठीक है। इसोफेगस के अंदर आ गया अपन, इसोफेगस आ गई। उसके बाद में इसोफेगस जो है वो कहाँ कनेक्ट होती है, स्टोमक के अंदर। स्टोमक जो है उसके चार पार्ट होते हैं, फंडस, कार्डियक, बॉडी, पाइलोरिक। अब जो पाइलोरिक रीजन है वो कनेक्ट होता है ड्यूडेनम से, ठीक है। सी शेप्ड स्ट्रक्चर है ड्यूडेनम, और ड्यूडेनम किसका पार्ट है, ठीक है, ड्यूडेनम किसका पार्ट है, ड्यूडेनम पार्ट है स्मॉल इंटेस्टाइन का। अब जो ड्यूडेनम है उसके बाद में जो स्ट्रक्चर आता है वो आता है कोइल्ड स्ट्रक्चर जीजेनम। जीजेनम क्या है, कोइल्ड स्ट्रक्चर है, और इलियम क्या है, हाईली कोइल्ड स्ट्रक्चर है, ठीक है। उसके बाद में जीजेनम के बाद में आता है इलियम जो कि क्या है, हाईली कोइल्ड स्ट्रक्चर। ये हो गई अपनी स्मॉल इंटेस्टाइन कंप्लीट। अब जो स्मॉल इंटेस्टाइन है वो कहाँ जाती है, लार्ज इंटेस्टाइन से कनेक्ट होती है। लार्ज इंटेस्टाइन का जो पहला है, जो इलियम जहाँ से कनेक्ट होती है वो है सीकम, ठीक है। सीकम क्या है, ब्लाइंड से एक स्ट्रक्चर है, मतलब एक साइड से खुला है हुआ है और सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म होस्ट करता है, ठीक है। इसके अंदर सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होते हैं। और सी इसे ही सीकम से ही एक स्ट्रक्चर कनेक्टेड होता है जो कि क्या है, वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, जो कि क्या है, वेस्टिजियल ऑर्गन है, ठीक है, जो है कि क्या है, वेस्टिजियल है, ठीक है। अब जो सीकम है, सीकम है, सीकम कहाँ कनेक्ट होगा, कोलन से। कोलन कैसा हो सकता है, जो ऊपर जाएगा वो होगा असेंडिंग कोलन, जो ट्रांसवर्स जाएगा ट्रांसवर्स कोलन, जो नीचे आएगा डिसेंडिंग कोलन, और फिर जो एक एस शेप का जो स्ट्रक्चर बना रहा है वो सिग्मोइड कोलन, और सिग्मोइड कोलन के बाद में कहाँ आ गए अपन, रेक्टम के अंदर, रेक्टम के बाद में एनस के अंदर, ठीक है। ये जो पूरा मैंने ये जो बताया आपको एलिमेंट्री कैनाल के अंदर, ये सारा मैंने आपको यहाँ लिख रखा है।
माउथ, माउथ कहाँ गया? माउथ के बाद में आएगी ओरल कैविटी या फिर बकल कैविटी, बकल कैविटी के बाद में आएगी फेरिंग्स, फेरिंग्स के बाद में इसोफेगस, के बाद में स्टोमक, स्टोमक के बाद में क्या आएगा? ड्यूडेनम, ड्यूडेनम के बाद में जीजेनम, जीजेनम के बाद में इलियम। ड्यूडेनम, जीजेनम और इलियम ये क्या है? स्मॉल इंटेस्टाइन के ही पार्ट हैं, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन पार्ट हैं, जीजेनम, इलियम और ड्यूडेनम, ड्यूडेनम, जीजेनम और इलियम, ठीक है। फिर, फिर जो इलियम है वो कनेक्ट होता है सीकम से, सीकम के बाद में कोलन और कोलन के बाद में रेक्टम, कोल, सीकम, कोलोन, रेक्टम, ठीक है। ये तीनों किसके पार्ट हैं? ये पार्ट है लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट हैं, ठीक है। ये अपनी यहाँ तक अपने, अपने मेन मेन जो स्ट्रक्चर है एलिमेंट्री कैनाल के वो देख लिए अपन ने, ठीक है। अब अपन देखेंगे कि बकल कैविटी, ओरल कैविटी के अंदर क्या क्या सामान है, क्या क्या है होता है। ओरल कैविटी के अंदर टीथ है और टंग है, ठीक है। तो अपन माउथ के अंदर क्या है? Mouth leads to buccal cavity, buccal cavity के अंदर बकल कैविटी या फिर ओरल कैविटी। अब माउथ को अपन एक एक पार्ट को उठाकर देखेंगे, माउथ के अंदर क्या है। माउथ मैंने आपको बता दिया कि कहाँ जाता है। माउथ के बाद में क्या आती है? ओरल कैविटी या फिर बक्कल कैविटी, ठीक है। माउथ के बाद में क्या आता है? ओरल कैविटी या फिर बक्कल कैविटी। और ओरल कैविटी या फिर बक्कल कैविटी के अंदर दो चीजें प्रेजेंट होती हैं, टीथ और टंग, ठीक है। दांत प्रेजेंट है और जीभ है, ठीक है। दो चीजें हैं, टीथ और टंग, ठीक है। और बक्कल कैविटी, ओरल कैविटी के अंदर दो चीजें हैं, दांत प्रेजेंट है, अपन को पता है भाई, मुंह खोल लो और मुंह खोल के देख लो, मुंह के अंदर क्या दिख रहे हैं? दांत दिख रहे हैं और जीभ दिख रही है, तो दो चीजें हैं। पहले अपन टीथ देख लेते हैं क्या है। टीथ तीन तीन टाइप के टीथ हैं अपने पास, एक होते हैं थीकोडोंट, डाइफायोडोंट और हेटेरोडोंट। तीनों के मतलब बता दूंगा क्या क्या होते हैं। थीकोडोंट का मतलब क्या होता है कि कोई जो भी चीज है, दांत जो है अपना, वो एक सॉकेट के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है, सॉकेट के अंदर प्रेजेंट है। जैसे ये देखो, मान लो ये सॉकेट है, ठीक है, और इसके अंदर अपना दांत प्रेजेंट है, ठीक है, मतलब पूरा सॉकेट के अंदर फंसा हुआ है अपना दांत, तो वो जो इस, इस चीज को अपन क्या बोलते हैं? थीकोडोंट बोलते हैं, ठीक है। डाइफायोडोंट क्या होता है? डाइफायोडोंट होता है कि जीवन में अगर दो बार दांत आ रहे हैं, जैसे अपने आते ना पहले दूध के दांत आए और फिर वो अपने परमानेंट दा-, दांत आए, ठीक है, तो वही क्या है? डाइफायोडोंट। डाई मतलब दो, ठीक है, और दो बार दा-, दांत आ रहे हैं तो डाइफायोडोंट। फिर है हेटेरोडोंट, ठीक है। होमोडोंट, होमो का मतलब क्या होता है? सेम सेम, और हेटेरो का मतलब है डिफरेंट डिफरेंट। अपने मुंह खोल के देख लो, ठीक है, कांच के सामने जाओ, मिरर के सामने जाओ और मुंह खोल लो अपना, और मुंह खोल के देख लो कि अप-, आपके जो दांत हैं वो सारे एक, एक जैसे हैं या फिर अलग अलग हैं, ठीक है। आगे जो दांत हैं वो अलग शेप के हैं, फिर अलग शेप के हैं, अलग अलग टाइप के हैं ना, इंसाइजर, केनाइन, प्रीमोलर और मोलर, अलग अलग टाइप के दांत है ना, तो वो क्या है? हेटेरोडोंट है, ठीक है। थीकोडोंट क्या होता है? Each tooth is embedded in a socket of jaw bone. अपने जो जबड़े, जबड़ा है, जो जबड़ा है अपना, जबड़े की जो हड्डी है उसके अंदर सॉकेट्स बने हुए हैं दांतों के लिए, ठीक है। और जो हर एक दांत है उसके अंदर, टूथ के अंदर जो अपना हर एक जो दांत है वो उस जबड़े की जो सॉकेट है उसके अंदर एम्बेडेड है। इसी कंडीशन को क्या बोलते हैं अपन? थीकोडोंट बोलते हैं। कोई इश्यू नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से तो। फिर चलते हैं आगे, डाइफायोडोंट। डाइफायोडोंट का मतलब मैंने आपको बता दिया कि दो बार दांत आएंगे, टू सेट्स ऑफ टीथ, ठीक है, दो बार दांत आएंगे, पहले जो आते हैं टेम्पररी या फिर डेसिडुअस टीथ, मिल्क टीथ भी बोलते हैं इनको। जो दूध वाले दांत आते हैं वो कौन से होते हैं, टेम्पररी या फिर डेसिडुअस या फिर मिल्क टीथ। और फिर जो आते हैं उनको बोलते हैं परमानेंट टीथ या फिर अडल्ट टीथ, ठीक है। ये अपनी बात होगी डाइफाइडोंट की। फिर है हेटेरोडोंट। हेटेरोडोंट क्या होता है, अलग अलग टाइप के दांत हैं अपने, ठीक है, चार टाइप के दांत अपने, तो वो क्या है, हेटेरोडोंट कंडीशन हो गई। तो कौन कौन से दांत अपने, जो आगे वाले इंसाइजर, फिर आते हैं केनाइन, फिर आते हैं प्रीमोलर और फिर आते हैं मोलर, ठीक है। अब एक जो इंपॉर्टेंट लाइन है, मार्क कर लेना, स्टार लगा लेना, जो लगाना है वो लगा लेना, लेकिन याद रख लेना, ठीक है। Hard chewing surface of teeth is made up of enamel, ठीक है। जो अपने दांत को हार्ड बनाता कौन है, जो हार्ड सरफेस अपने दांत की, वो किससे बनी हुई होती है, इनेमल से बनी हुई होती है, ठीक है, इनेमल से बनी हुई होती है। भूल मत जाना भाई, बहुत ईजी है, मतलब लाइन ऐसे उठ के आ सकती है एग्जाम के अंदर, तो भूल मत जाना इसको। इनेमल से अपनी जो हार्ड च्यूइंग सरफेस है दांत की, वो इनेमल से बनी हुई है, ठीक है। अब अपन देख लेते हैं डेंटल डेंटल फॉर्मूला। मैंने आपको अभी आपको बताया कि अपने पास चार टाइप के दांत हैं, कौन कौन से हैं, इंसाइजर है, कैनाइन है, प्रीमोलर है और मोलर है, ठीक है। अब ये जो डेंटल फॉर्मूला है ये देखो कैसे है, आई का मतलब इंसाइजर होगा, के सी का मतलब होगा कैनाइन और पी एम का मतलब होगा प्रीमोलर और फिर एम का होगा मोलर। जैसे ऊपर है वैसे ही नीचे होंगे। ऊपर वाला जो जबड़ा है उसका आधा ही लिया है, ठीक है, upper half and lower half, ठीक है, two one two three upon two one two three, ठीक है। ऊपर वाले जबड़े के अपर हाफ के अंदर, मतलब ऊपर वाला जबड़ा है, मतलब ये देखो आप, मैं आपको थोड़ा सा डायग्राम बना के दिखाता हूँ। ये मान लो ऊपर वाला जबड़ा है अपना, ठीक है, और ये मान लो कि सेंटर है, इधर इतने दांत इधर है, इतने दांत इधर है, ठीक है। तो अपन कौन सा ले रहे हैं, ऊपर वाले जबड़े का सिर्फ ये वाला हाफ ही ले रहे हैं, ये वाला ऊपर वाला एक हाफ ले रहे हैं, ठीक है, ये हाफ भी तो है, ठीक है। अपर हाफ का मतलब है ये ऊपर वाला जो जबड़ा है इसका आधा ही पार्ट पार्ट लिया है, मतलब जितना इधर होगा उतना इधर भी होगा और ऐसे ही जितना नीचे होगा उतना इधर भी होगा, ठीक है। तो ये अपन देख लेते हैं। अपर हाफ मतलब इसके अंदर कितने हैं, दो अपने कौन से हैं, के अपने इंसाइजर हैं, एक अपना केनाइन है और दो अपने क्या है प्रीमोलर है और एक क्या है मोलर है। ये क्या है अडल्ट टीथ के लिए बात कर रहा हूँ मैं, फॉर अडल्ट, ठीक है। ये जो फॉर्मूला है अडल्ट के लिए होगा two one two three upon two one two three, इसको अपन दो से कर देंगे इंटू, तो क्या आ जाएगा भैया, ये काटने वाला सिस्टम अपनी मैथमेटिक्स मत लगाना, ये two one two three upon two one two three into two, ठीक है, थर्टी टू टीथ आएंगे, ठीक है। इतने इधर हैं, इतने इधर हैं, इतने इधर हैं, इतने इधर हैं, तो ऐसे आप करोगे तो बत्तीस दांत आएंगे। और ये क्या है अडल्ट के लिए, ठीक है, ये जो किसके लिए, ये फॉर्मूला किसके लिए, अडल्ट के लिए। अब कोई सोलह साल का जो इंसान है उसके लिए जो डेंटल फॉर्मूला है वो क्या आता है, एनसीईआरटी के अंदर तो नहीं दे रखा, लेकिन आप पढ़ लो, क्या ही जा रहा है, एक मिनट लगेगी इसके अंदर भी।
सिक्सटीन ईयर ओल्ड के लिए क्या है, two one two two upon two one two two, क्या नहीं होता इसके अंदर, ठीक है। इसके अंदर क्या मिसिंग है, इसके अंदर यहाँ पर जो मोलर है, ठीक है, थर्ड मोलर नहीं होता यहाँ पर। सोलह साल के बच्चे के अंदर थर्ड मोलर नहीं होता। थर्ड मोलर को क्या बोलते हैं, विजडम टीथ भी बोलते हैं, और अपनी नॉर्मल भाषा के अंदर उसको क्या बोलते हैं, अक्कल वाली, अक्कल वाला दांत, ठीक है। तो वो सोलह साल वाले बच्चे में अक्कल तो होती नहीं, तो अक्कल वाला उसमें के अंदर वो दांत भी नहीं आता। तो जो विजडम टीथ है ना, वो सोलह साल वाले बच्चे के अंदर है नहीं, मतलब थर्ड मोलर नहीं है, तो कितने हो गए, अट्ठाईस दांत उसके अंदर होते हैं। ये डेंटल फॉर्मूला हो गया सिक्सटीन ईयर ओल्ड के लिए। फिर आगे चलते हैं अपन टंग के लिए। अपन ने देखो यहाँ पर क्या बात करी थी अपन ने, बकल केविटी के अंदर दो चीज़ें हैं, क्या है, टीथ और टंग, ठीक है। बकल केविटी के अंदर दो चीज़ें हैं, टीथ और टंग। टीथ की अपन ने बात कर ली, अब बात करेंगे अपन टंग की, ठीक है। टंग क्या है, फ्रीली मूवेबल मस्कुलर ऑर्गन, ठीक है। अपने आप मुंह को खोल के या फिर बंद करके जैसे भी आप करना चाहो कर सकते हो। अपने जीभ को हिला हिला कर देखो, हिला सकते हो ना भैया, उसके अंदर कोई हड्डी नहीं है ना, तो फ्रीली मूवेबल मस्कुलर ऑर्गन है, फ्रीली मूव कर सकता है और मस्कुलर ऑर्गन है। Attached to attached to floor of oral cavity by frenulum, ठीक है। जो अप, जो टीथ, जो, जो टंग है वो किससे अटैच होती है, floor of oral cavity, oral cavity से नीचे से कनेक्ट होती है। देखो आप मिरर के सामने जाओ और अपनी जो टंग है उसको ऊपर करके देखो, एक नीचे स्ट्रक्चर आप नीचे नीचे एक स्ट्रक्चर से कनेक्टेड आपको दिखेगी। वो जो स्ट्रक्चर है वो क्या है, फ्रेन्यूलम, ठीक है। ओरल कैविटी की जो फ्लोर है उससे कनेक्टेड होती है जो अपनी टंग है, और वो जो स्ट्रक्चर है जिससे कनेक्टेड कनेक्टेड होती है उसको बोलते हैं अपन फ्रेन्यूलम। अब जो आगे है अपर सरफेस है पेपिली, ठीक है। जो जो ऊपर का जो सरफेस है वो आप देख सकते हो अपनी टंग पे पेपिली प्रेजेंट होते हैं जो ऊपर का जो सरफेस है उस पर, और जो पेपिली है उनके अंदर कुछ के अंदर टेस्ट बड्स भी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। आप मीठा खा रहे हो, कड़वा खा रहे हो, ठीक है, इन तो इसका टेस्ट आपको आता कैसे है, ठीक है। इसका टेस्ट के लिए आपके पास अलग अलग टेस्ट बड्स प्रेजेंट होती हैं, तो वो टेस्ट बड्स कहाँ प्रेजेंट होती हैं, पेपिली के अंदर, ठीक है। अब ये अपन ने बात कर ली माउथ के अंदर जो अपने टीथ और टंग की। अब अपन बात करेंगे जो अपने जो एलिमेंट्री कैनाल है उसके अंदर जो ट्रांसवर्स सेक्शन है उसकी जो लेयर्स हैं उसकी बात करेंगे कि जो अपना जो पूरा पाइप है, आपने ये आपने ऐड देखा होगा टीवी पे या फिर आप नॉर्मल घरों में भी देखते हो कि जो आप टंकी लगाते हो ऊपर अपने घर के ऊपर टंकी सब लगाते हैं, बाथरूम के ऊपर, घर के ऊपर, किचन के ऊपर, ठीक है। तो उसके अंदर ये लिखा होता है थ्री लेयर है, ठीक है, थ्री लेयर वाली टंकी है, तीन लेयर वाली है, चार लेयर वाली है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप ये चीज़ आपने देखी होगी, या फिर आप टीवी पर भी ऐड देखते होगी इस पाइप के अंदर इतने लेयर का पाइप है, ठीक है। तो वो चीज़ें हैं कि अपनी जो ये जो अपनी जो गट है या फिर एलिमेंट्री कैनाल अपनी, वो भी अलग अलग लेयर से बनी हुई है, ठीक है। वो कौन कौन सी लेयर है वो देख लेते हैं। अब जो ऊपर ऊपर वाली लेयर है ये कौन सी है, सीरोसा, ठीक है। जो ऊपर वाली लेयर है वो कौन सी है, सीरोसा।
ऊपर वाली लेयर है सीरोसा। फिर जो अंदर वाली जो सेकंड नंबर की लेयर है वो कौन सी है, मस्कुलरिस। मस्कुलरिस के अंदर भी दो टाइप की लेयर है, अंदर की जो तरफ है वो सर्कुलर है और जो बाहर की तरफ है वो कौन सी कैसी है, लॉन्गिट्यूडिनल, ठीक है। फिर है सबम्यूकोसा और फिर है म्यूकोसा। और ये जो अंदर का जो खाली पोर्शन हो गया ना, ठीक है, जिससे कुछ सामान आ जा सकता है, वो हो गया ल्यूमन, ठीक है। चार लेयर है, याद रख लो भैया। सीरोसा पहली नंबर, जो बाहर, जो बाहर की जो लेयर है, जो पहली नंबर की जो लेयर है बाहर की तरफ से, ठीक है, आउटर साइड से अपन देख रहे हैं, तो बाहर की जो लेयर है वो कौन सी होगी, सीरोसा, ठीक है। फिर दूसरे, दूसरे नंबर की है मस्कुलरिस। मस्कुलरिस के अंदर भी दो टाइप की लेयर होती है, जो अंदर की जो लेयर है वो कैसी होगी, सर्कुलर, और जो आउटर जो लेयर है वो कैसी होगी, लॉन्गिट्यूडिनल। फिर आती है सबम्यूकोसा और फिर आती है म्यूकोसा। सीरोसा, मस्कुलरिस, सबम्यूकोसा और म्यूकोसा, ठीक है। सीरोसा, मस्कुलरिस, सबम्यूकोसा और म्यूकोसा, फिर आती है ल्यूमन। अब बात कर लेते हैं चारों, जो चारों लेयर है उनकी एक एक देख लेते हैं अपन, उनके जो मेन पॉइंट्स है वो देख लेते हैं। सीरोसा जो है भैया, सीरोसा किससे बनी हुई है, मीजोथीलियम। मीजोथीलियम होता क्या है, इपिथीलियम ही होता है मीजोथीलियम भी, इपिथीलियम ऑफ विसरल ऑर्गन्स। जो अंदर की जो ऑर्गन्स का जो इपिथीलियम होता है ना, एक बाहर जो ऑर्गन्स है, मतलब जो, मतलब जो बाहर के जो ऑर्गन है वहां पर जो इपिथीलियम प्रेजेंट होता है उसको इपिथीलियम बोलते हैं, ठीक है। अब जो अंदर की जो अंदर जो ऑर्गन्स प्रेजेंट है उनकी जो इपिथीलियम है उसको मीजोथीलियम बोल देते हैं, ठीक है, कोई इशू नहीं है। सीरोसा किससे बनी हुई होती है, मीजोथीलियम प्लस कनेक्टिव टिश्यू। फिर बात करते हैं मस्कुलरिस, ये बाहर की लेयर अपने सीरोसा पढ़ ली, अब बात करते हैं मस्कुलरिस। मस्कुलरिस जो है वो कैसी है, smooth muscles, smooth muscles, smooth muscles कौन सी होती हैं, जिन पे अपना कोई बस नहीं है, ठीक है, जिनको अपन मतलब हिला डुला नहीं सकते, वो कौन सी होगी, स्मूथ मसल्स होती हैं, ठीक है, जो अंदर जो प्रेजेंट होती है ना, जो विसरल ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है। अब अपन कहाँ मस्कुलरिस को हिला सकते हैं अपनी मर्जी से, ठीक है, तो वो क्या होगी, स्मूथ मसल्स हैं, उनको स्मूथ मसल्स बोलते हैं। इनर कैसी होगी, सर्कुलर, यहाँ पर लिख मैंने बता दी। आउटर कैसी होती है, लॉन्गिट्यूडनल। अब और कुछ रीजंस ऐसे होते हैं, कुछ रीजंस एलिमेंट्री कैनाल के अंदर ऐसे होते हैं जहां पर इनर आउटर के अलावा ओब्लिक मसल लेयर भी प्रेजेंट होती है, ठीक है, मतलब तिरछी मसल्स भी प्रेजेंट होती हैं। देखो ये जो इनर वाली है ये कैसी होगी, मतलब सर्कुलर लेयर होगी, ठीक है, गोल गोल होगी। आउटर वाली कैसी होगी, लॉन्गिट्यूडनल होगी, ठीक है। अब जो ओब्लिक मसल लेयर है ना ये कैसी होगी, तिरछी होगी, ठीक है, ओब्लिक, ठीक है। अब ये कुछ रीजंस कौन से हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये रीजंस कोई और नहीं, ये अपना स्टोमक है, ठीक है। स्टोमक के अंदर क्या होता है, ओब्लिक मसल लेयर प्रेजेंट होती है, ठीक है। यहाँ तक कोई इश्यू नहीं होना चाहिए, मस्कुलर अपनी कंप्लीट होगी। फिर बात करते हैं सब म्यूकोजा की। सब म्यूकोजा, सब म्यूकोजा ये ध्यान में रख लो भैया, स्टार लगा लो, हैशटैग लगा लो, जो लगाना है वो लगा लो। इसके अंदर क्या होते हैं, nerves, blood vessel, lymph vessel present होती हैं। सब म्यूकोजा के अंदर नर्व्स प्रेजेंट होती हैं, ब्लड वेसल प्रेजेंट होती हैं और लिम्फ वेसल प्रेजेंट होती हैं।
सब म्यूकोसा के अंदर नर्व्स प्रेजेंट है, ब्लड वेसल प्रेजेंट है और लिम्फ वेसल प्रेजेंट है। और एक चीज़ ध्यान में रख लेना, एक चीज़ और ध्यान में रख लेना, ये दोनों पॉइंट जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नर्व्स प्रेजेंट है, ब्लड वेसल प्रेजेंट है, लिम्फ वेसल प्रेजेंट है सब म्यूकोसा के अंदर। Duodenum, in duodenum glands are also present. Duodenum के अंदर ग्लैंड्स भी प्रेजेंट है, ठीक है, मान ली बात। ड्यूडेनम के अंदर ग्लैंड्स भी प्रेजेंट है, लेकिन वो ग्लैंड कौन सी प्रेजेंट है वो मैं आपको बता देता हूं, वो है ब्रूनर्स ग्लैंड, ब्रूनर्स ग्लैंड, ठीक है। अब सब म्यूकोसा है वो पूरी एलिमेंट्री कैनाल के अंदर है, ठीक है, लेकिन जो ग्लैंड है वो सिर्फ कहाँ प्रेजेंट है, ड्यूडेनम के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। ग्लैंड जो है वो सिर्फ ड्यूडेनम के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है, मतलब हर जगह सब म्यूकोसा के अंदर आपको ग्लैंड देखने के लिए नहीं मिलेगी, सिर्फ और सिर्फ ड्यूडेनम के अंदर आपको ग्लैंड देखने के लिए मिलेगी, और वो भी कौन सी है, ब्रूनर्स ग्लैंड। ये इंपॉर्टेंट है भैया, एग्जाम के अंदर आ सकता है, याद रख लेना। ये बात होगी अपनी सब म्यूकोसा की। अब अपन बात करेंगे म्यूकोसा की। म्यूकोसा जो है वो क्या सिक्रीट करती है, म्यूकस सिक्रीट करती है, म्यूकस सिक्रीट करती है, और म्यूकस सिक्रीट कौन करता है, गोबलेट सेल सिक्रीट करती हैं, ठीक है। अब अपन ये एक स्ट्रक्चर देख लेते हैं। अब अपन देख लेते हैं म्यूकोसा का, देख लेते हैं स्टोमक के अंदर ये क्या काम करता है, आ, कैसे कैसे स्ट्रक्चर बना लेता है, और स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर क्या कर लेता है। तो ये क्या हो गया अपने, ये होगी अपनी गैस्ट्रिक ग्लैंड बनाता है, ठीक है। जो म्यूकोसा है स्टोमक के अंदर क्या बनाता है, गैस्ट्रिक ग्लैंड, ठीक है। और ये क्या है, इरेगुलर फोल्ड्स हैं, एक इसका नाम होता है रूगी, ठीक है, रूगी या फिर रूगी, जो भी आप बोलना चाहो वो बोल सकते हो, ठीक है। ये रूगी हो गई, ये अपना हो गया स्टोमक का। ये क्या है, म्यूकोसा बता रहा हूँ मैं आपको। या आगे अपन बात करेंगे स्मॉल इंटेस्टाइन की। ये जो नीचे वाला पोर्शन है क्या है, स्मॉल इंटेस्टाइन का, ठीक है। ये क्या है, विलाई, ठीक है। अब ये विलाई जो वाला जो स्ट्रक्चर है ये यहाँ बनाने की ज़रूरत क्या हुई, ये ज़रूरत इसलिए हुई क्योंकि ये क्या है, इंक्रीज कर रहा है, सरफेस एरिया इंक्रीज कर रहा है। सरफेस एरिया सबसे ज़्यादा digestion कहाँ होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर सबसे ज़्यादा digestion होता है, इसलिए क्या है, सबसे सबसे ज़्यादा digestion स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर होता है, इसलिए सरफेस एरिया इंक्रीज करने के लिए ये विलाई बनती है, ठीक है। अब इस विलाई के ऊपर एक, एक स्ट्रक्चर होती है, विलाई के ऊपर एक स्ट्रक्चर होती है, ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर होती है एक, ठीक है। इसको आप, आप माइक जैसे इस पर है वैसे इस पर भी होगी, उसको अपन बोलेंगे माइक्रोविलाई, ठीक है, माइक्रोविलाई, ठीक है। ये क्या है, ब्रश बॉर्डर अपीयरेंस देती है, ठीक है, ब्रश बॉर्डर अपीयरेंस देती है माइक्रोविलाई। यहाँ पर ये बन गए क्रिप्स, क्रिप्स ऑफ लीबरकुहन, ठीक है। और ये lacteal, lacteal lymph vessel, lacteal कहाँ प्रेजेंट होता है, ध्यान में रख लेना, लैक्टियल कहाँ प्रेजेंट होता है, mucosa of small intestine. Lacteal कहाँ प्रेजेंट होता है, mucosa of Mucosa of, of small intestine, small intestine, ठीक है। ये अपनी ब्लड वेसल्स वगैरह हो गई, ठीक है। ये, ये जो रेड और ब्लू के अंदर मैंने दिखाई है, ये ब्लड वेसल होगी, ये माइक्रोविलाई होगी जो विलाई की सेल्स से ही निकलेगा, ठीक है। माइक्रोविलाई जो कि ब्रश बॉर्डर अपीयरेंस देगा, और विलाई जो है वो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है, तो किस काम आती है, सरफेस एरिया इंक्रीज करने के लिए। लैक्टियल जो है वो लिम्फ वेसल्स हैं, लिम्फ वेसल्स हैं जो कि, अ, क्या है, कहाँ प्रेजेंट होती है लैक्टियल, स्मॉल इंटेस्टाइन की म्यूकोसा के अंदर, ठीक है। यहाँ तक कोई इशू नहीं है। फिर अपन बात करेंगे डाइजेस्टिव ग्लैंड्स की, ठीक है। ये अपन ने एलिमेंट्री कैनाल के जो स्ट्रक्चर्स हैं वो अपन देख चुके हैं। अब अपन बात करेंगे डाइजेस्टिव ग्लैंड्स की बात करेंगे, ठीक है। डाइजेस्टिव ग्लैंड्स, डाइजेस्टिव ग्लैंड्स आप मेजरली तीन डाइजेस्टिव ग्लैंड अपने को ध्यान में रखनी है। एक हो गई अपनी सलाइवरी ग्लैंड, लीवर और पैंक्रियाज, ठीक है। सलाइवरी ग्लैंड, लीवर और पैंक्रियाज, तीन अपने को डाइजेस्टिव ग्लैंड रखनी है। सलाइवरी जो ग्लैंड है वो सलाइवा, ठीक है। सलाइवरी ग्लैंड जो है वो क्या करेगी, सलाइवा सिक्रीट करेगी। नाम से ही पता चलता है सलाइवरी ग्लैंड क्या सिक्रीट करेगी, सलाइवा निकालेगी। लीवर जो है वो क्या निकालेगी, बाइल निकालेगी, बाइल जूस निकालेगी, ठीक है। पेंक्रियाज जो है, पेंक्रियाज क्या करेगा, पेंक्रियाज हॉर्मोन्स भी निकालेगा और अल्कलाइन पेंक्रियाटिक जूस भी निकालेगा। ये एंडोक्राइन ग्लैंड भी है और एक्सोक्राइन भी है, ठीक है। हॉर्मोन्स भी निकालता है ये, और ये एल्कलाइन पेंक्रियाटिक जूस भी निकालता है। अब एक एक को अपन देख लेते हैं। सलाइवरी ग्लैंड, ठीक है। सलाइवरी ग्लैंड तीन टाइप की होती हैं, एक होती है पेरोटिड, सब मैक्सिलरी, सब मैंडिबुलर और सब लिंगुअल, ठीक है। पेरोटिड कहाँ प्रेजेंट होती है, चिक्स, ठीक है। पेरोटिड कहाँ प्रेजेंट होती है, चिक्स पर, मतलब चिक्स के, अ, अ, चिक्स में होती है पेरोटिड, ठीक है। और सब मैक्सिलरी, सब मैंडिबुलर कहाँ होती है, जो नीचे वाला जो जबड़ा है वहां पर। सब लिंगुअल कहाँ प्रेजेंट होती है, सबलिंगुअल होती है बिलो द टंग, टंग के नीचे, ठीक है। यहाँ तक कोई इशू नहीं है, सबलिंगुअल टंग के नीचे। ये अपन ने देख ली सलाइवरी ग्लैंड की पोजीशन। कौन, ये अपने सलाइवरी ग्लैंड की बात कर ली, अब बात करेंगे लीवर की, ठीक है। लीवर जो है, ठीक है, लीवर के अंदर दो लोब्स होती हैं, ठीक है। लीवर दो लोब्स से बना हुआ था। मान लो ये वाला जो स्ट्रक्चर है लीवर है, ऐसा नहीं होता, लेकिन मान लो ऐसा है लीवर, तो क्या होंगी इसके अंदर दो लोब होंगी, ठीक है। और इन लोब्स को क्या बोलेंगे, हिपेटिक लोब्यूल। जहां पर भी आपको हिपेटिक वर्ड दिख जाए तो वो मतलब किसकी बात हो रही है, बात किसकी हो रही है, वो लीवर की बात हो रही है। दो लोब्स हैं हिपेटिक लोब्यूल्स। अब जो हिपेटिक लोब्यूल्स हैं वो किससे बने होते हैं, इनके अंदर सेल्स से बने होते हैं, तो वो बने होते हैं हिपेटिक सेल्स से बने होते हैं। अब जो हिपेटिक जो सेल्स हैं वो क्या सिक्रीट करती हैं, बाइल सिक्रीट करती हैं।
ठीक है, बाइल सिक्रीट करती हैं। हिपेटिक सेल्स जो है वो बाइल सिक्रीट करती हैं, और जो बाइल है वो कहाँ जाता है, वो गाल ब्लेडर के अंदर जाता है। ये वाला आप एक बार ध्यान में रख लो, बस इतना आप ध्यान में रख लो। लीवर जो है, लीवर जो है दो लोब से बनी होती है, ठीक है, समझ में आ गई इतनी बात। लीवर जो है वो दो लोब से बनी होती है, उनको दो लोब्स हैं उनको क्या बोलेंगे अपन, हिपेटिक लोब्यूल्स बोलेंगे। हिपेटिक लोब्यूल्स जो है वो किससे बने होते हैं, हिपेटिक सेल्स से बने होते हैं। और जो हिपेटिक सेल्स हैं वो क्या सिक्रीट करती हैं, बाइल सिक्रीट करती हैं। बाइल जो है वो कहाँ स्टोर होता है, गाल ब्लेडर के अंदर, ठीक है, यहाँ तक कोई इश्यू नहीं होना चाहिए। अब एक इंपॉर्टेंट जो लाइन है वो आप ध्यान में रखना, स्टार हैशटैग जो लगाना लगा लेना, ठीक है। लोब्यूल्स जो है वो क्या है, structural and functional unit of liver, ठीक है। जो ये हिपेटिक लोब्यूल्स क्या है, हिपेटिक जो लोब्यूल्स हैं वो क्या होते हैं, structural and functional unit of liver. Liver की जो स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट क्या होती है, हिपेटिक लोब्यूल्स। और जो हिपेटिक जो लोब्यूल्स है वो covered by thin connective tissue. ये जो हिपेटिक लोब्यूल्स हैं वो एक थिन कनेक्टिव टिश्यू से कवर्ड होते हैं, और वो थिन उसको क्या बोलेंगे अपन, ग्लेस ग्लीसन्स कैप्सूल, ठीक है। लोब्यूल्स के लिए दो ची, दो चीज़ें अपन को ध्यान में रखनी है। पहले तो देखो लीवर, वापस रिपीट कर देता हूँ मैं, लीवर जो है दो लोब से बना होता है, जो दो लोब है वो हिपेटिक लोब्यूल्स बोलेंगे उनको। हिपेटिक लोब्यूल्स हैं वो हिपेटिक सेल्स से बने होते हैं। हिपेटिक जो सेल्स हैं वो सिक्रीट करती हैं, बाइल सिक्रीट करती हैं, और बाइल क्या करता है, गाल, जो बाल, गाल बाइल जो है वो गाल ब्लेडर के अंदर जाके स्टोर हो जाता है, ठीक है। अब जो हिपेटिक लोब्यूल्स हैं, वो जो हिपेटिक लोब्यूल्स हैं वो क्या है, structural and functional unit of liver, ठीक है। लीवर की structural and functional unit है कौन, लोब्यूल्स। अब covered by thin connective tissue, जो लोब्यूल्स हैं वो एक थिन कनेक्टिव टिश्यू से कवर्ड होती हैं, जिनको बोलते हैं अपन ग्लीसन्स कैप्सूल, ठीक है। ये अपनी लीवर है की बात हो गई। अब यहाँ पर आप देखो डायग्राम से समझते हैं अपन क्या स्ट्रक्चर होता है क्या नहीं होता। ये मान लो आप लीवर है, ठीक है, ये मान लो लीवर है, ठीक है। एक डक्ट आएगी यहाँ से, इस लोब्यूल से एक डक्ट आई, ठीक है, एक डक्ट आई इस लोब्यूल से, ठीक है। दो लोब बताए थे मैंने, दोनों लोब्यूल से एक एक डक्ट आ गई, ठीक है। ये दोनों डक्ट आ गई लीवर से, डक्ट फ्रॉम लीवर, ठीक है। अब ये दोनों डक्ट है ये आपस में जुड़ गई यहाँ पर, आप क्लियरली इस डायग्राम के अंदर देख सकते हो। ये दोनों डक्ट आई, ये दोनों डक्ट जो है ये आई लीवर से, ठीक है, लीवर से आई हैं ये डक्ट, ठीक है, डक्ट फ्रॉम फ्रॉम लीवर, और ये चीज़ यहाँ पर भी लिख रखी है, ठीक है। ये दोनों डक्ट हैं वो कहाँ से आई हैं, लीवर से आई हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये एक चीज़ आप देख लो कि ये जो दोनों डक्ट हैं, ये दो दोनों डक्ट हैं वो यहाँ पर एक एक डक्ट के अंदर मिल गई हैं, और ये क्या क्या बना ली, कॉमन हिपेटिक डक्ट बना ली इन दोनों ने मिलकर। अब अपन ने गाल ब्लेडर की बात करी थी, ये हो गया अपना गाल ब्लेडर, ठीक है, ये गाल ब्लेडर है, इससे आई duct, duct from gall bladder, ठीक है। इसको अपन क्या बोलते हैं, सिस्टिक डक्ट भी बोलते हैं, ठीक है, सिस्टिक डक्ट, ये जो सिस्टिक डक्ट है, ये फिर गाल, जो गाल ब्लेडर से जो डक्ट आई है और कॉमन हिपेटिक डक्ट है, ये दोनों आपस में जुड़ गई। यहाँ पर आप देख सकते हो क्लियरली, यहाँ से ये आई अपनी सिस्टिक डक्ट और यहाँ से आई अपनी कॉमन बाइल हिपेटिक डक्ट, और ये दोनों आपस में यहाँ पर मिल रही हैं और ये दोनों मिलकर एक कॉमन डक्ट बनाती हैं, उसको बोलेंगे अपन कॉमन बाइल डक्ट, ठीक है। यहाँ तक कोई इश्यू नहीं है, कॉमन बाइल डक्ट बन गई अपने पास, ठीक है। लीवर से दो डक्ट आई, ठीक है, दोनों डक्ट आपस में मिलकर क्या बना ली, कॉमन हिपेटिक डक्ट बना ली। अब गाल ब्लेडर से एक डक्ट आई सिस्टिक डक्ट, वो कॉमन हिपेटिक डक्ट के अंदर मिलकर क्या बना ली, कॉमन बाइल डक्ट बना ली, कोई इशू नहीं है। पेंक्रियाज है, पेंक्रियाज से जो आई डक्ट उसको बोलेंगे पेंक्रियाटिक डक्ट, ठीक है। पेंक्रियाज से एक डक्ट निकल रही है, पेंक्रियाटिक डक्ट, ठीक है। अब अपने पास क्या है, कॉमन बाइल डक्ट निकल रही है यहाँ से, और ये है अपने पास कॉमन जो पेंक्रियाटिक डक्ट है। एक अपने पास कॉमन बाइल डक्ट है और एक अपने पास पेंक्रियाटिक डक्ट है, दोनों आपस में मिल गई और दोनों ने मिलकर क्या बना ली, हिपेटो पेंक्रियाटिक डक्ट। कोई कोई इशू नहीं है। देखो दो दो डक्ट आई लीवर से और दोनों ने मिलकर बनाई कॉमन हिपेटिक डक्ट। फिर कॉमन हिपेटिक डक्ट के अंदर एक नई डक्ट जुड़ गई सिस्टिक डक्ट, जो कि गाल ब्लेडर से आई थी, और उन्होंने मिलकर क्या बना ली, common bile duct. Common bile duct और पेंक्रियाटिक डक्ट ने दोनों ने मिलकर क्या बना ली, हिपेटो पेंक्रियाटिक डक्ट, ठीक है। हिपेटो वर्ड किसके लिए यूज होता है, लीवर के लिए यूज होता है। अब यहाँ पर ये जो है, जो हिपेटोपेंक्रियाटिक डक्ट है, ये कहाँ कनेक्ट होती है, ड्यूडेनम के अंदर, ठीक है, ड्यूडेनम से कनेक्ट होती है। और एक चीज़ आप यहाँ पर याद रख लेना, ये जो स्ट्रक्चर है यहाँ पर, यहाँ पर एक स्फिंक्टर प्रेजेंट होता है, sphincter, sphincter of Oddi, sphincter of Oddi present होता है, ठीक है। ये जो स्फिंक्टर ऑफ ओडाई है ये क्या क्या करता है, बैकफ्लो रोकता है, ठीक है, वॉल्व की तरह काम करता है यहाँ पर, ठीक है। ये अपन ने लीवर की बात कर ली। अब कि फूड जो है, अपना जो फूड है उसका क्या काम होता है, फूड जो है उसको अपन क्या करते हैं, डाइजेस्ट करते हैं, डाइजेस्ट के बाद में एब्जॉर्ब करते हैं, एब्जॉर्ब के बाद में एसिमिलेट करते हैं, ठीक है। डाइजेस्ट फूड को मैंने आपको बताया था डाइजेस्ट कैसे करेंगे, बायो मैक्रो मैक्रोमोलिक्यूल्स को सिंपल सब्सटेंस के अंदर कन्वर्ट करेंगे, उसको बोलेंगे अपन digestion. फिर एब्जॉर्ब कैसे करेंगे, जो सिंपल जो सब्सटेंसेस हैं उनको अपन ब्लड के अंदर ले जाएंगे, उसको क्या बोलेंगे अपन, Absorption, ठीक है। और जो ब्लड से वो टिश्यूज तक जाएगा उसी प्रोसेस को अपन बोलेंगे एसिमिलेशन, ठीक है। फूड जो है माउथ के अंदर से निकलेगा, उसको बोलेंगे अपन बोलस, ठीक है। माउथ के अंदर वो सलाइवा से, अपने दांतों से उसको चबाया है और फिर सलाइवा उसके अंदर ऐड हुआ है और जो स्ट्रक्चर बना है उसको बोलेंगे अपन बोलस, ठीक है, माउथ के अंदर। अब बोलस जो है वो स्टमक के अंदर गया, ठीक है। फूड था अपने पास, अपने फूड खाया, उसको चबाया और उसके सलाइवा मिक्स हुआ, ठीक है, और क्या स्ट्रक्चर बन गया, बोलस, ठीक है, बोलस। अब जो बोलस है वो कहाँ गया, स्टोमक के अंदर। स्टोमक के अंदर हुआ चर्निंग मोमेंट, ठीक है, चर्निंग मोमेंट हुआ, ठीक है। तो जो नया स्ट्रक्चर है वो स्ट्रक्चर है वो क्या बना, कायम, ठीक है। फूड माउथ के अंदर था, मैस्टिकेट किया अपन ने, सलाइवा मिक्स हुआ और बोलस बन गया। बोलस जो है वो स्टमक के अंदर गया, चर्निंग मूवमेंट हुआ, ठीक है, और क्या हुआ, कायम बन गया। अब आगे चलते हैं अपन। ये जो पूरी प्रोसेस है ये मैंने आपको जो एलिमेंट्री कैनाल बता रहा था उस टाइम पे भी मैंने आपको बताई थी, और एक बार यहाँ पर भी आप ये पूरी देख लो, आप सीक्वेंस आपको याद रह जाएगा। माउथ, माउथ के बाद में क्या आएगा, इसोफेगस आएगी, फिर स्टोमक, फिर ड्यूडेनम, जीजेनम, इलियम और फिर caecum, colon, rectum. Duodenum, jejunum, duodenum, jejunum, ileum, ये किसके पार्ट है, स्मॉल इंटेस्टाइन के पार्ट है, ठीक है। सीकम, कोलन, रेक्टम किसके पार्ट है, लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट है। अब एक चीज आप ये देख लो, digestion कहाँ होता है, digestion होता है माउथ से लेकर स्मॉल इंटेस्टाइन तक, इलियम तक digestion होता है, लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर digestion नहीं होता, ठीक है। एक चीज आप ये ध्यान में रख लो, लार्ज, लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर digestion नहीं होता। Mouth, oesophagus, stomach, duodenum, jejunum, ileum के अंदर digestion होता है, सीकम, कोलन, रेक्टम के अंदर नहीं होता, ठीक है। अब इनके अंदर भी सबसे ज़्यादा digestion कहाँ होता है, सबको पता है, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर सबसे मैक्सिमम digestion कहाँ होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। और मैक्सिमम जो Absorption है, Absorption है सबसे ज़्यादा वो कहाँ होता है, जीजेनम और इलियम के अंदर। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। फिर अपन बात करेंगे गैस्ट्रिक ग्लैंड्स की। गैस्ट्रिक ग्लैंड्स कहाँ प्रेजेंट होती हैं, स्टमक के अंदर गैस्ट्रिक ग्लैंड प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। तो अपन ये चीज़ देख लेते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड वाली। गैस्ट्रिक ग्लैंड एक, एक है म्यूकस नेक सेल्स, एक है पेप्टिक या फिर चीफ सेल्स, एक है पराइटल या फिर ऑक्सिंटिक सेल्स, ठीक है। म्यूकस नेक सेल्स है, नाम से ही पता लग रहा है म्यूकस सिक्रीट करेगी, ठीक है। म्यूकस नेक सेल नाम से ही पता लग रहा है म्यूकस सिक्रीट करेगी। पेप्टिक या फिर चीफ सेल, ठीक है, ये क्या करेगी, पेप्सिनोजन सिक्रीट करेगी, ठीक है, पेप्सिनोजन सिक्रीट करेगी। पेप्टिक या फिर चीफ सेल क्या करेगी, पेप्सिनोजन सिक्रीट करेगी। फिर अपने पास पैराइटल या फिर ऑक्सिंटिक सेल, ये क्या करेगी, H C L, H C L secrete करेगी और क्या करेगी, इंट्रिंसिक फैक्टर सिक्रीट करेगी। एच सी एल जो है, जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, उसकी पीएच कितनी है, 1.8 पीएच, मतलब हाईली एसिडिक है, ठीक है, हाथ डालोगे जल जाएगा, एससी वाली कंडीशन है। तो एच सी एल जो है किसकी पीएच कितनी है, 1.8, ठीक है। और क्या कौन सिक्रीट करता है इसको, पेराइटल या फिर ऑक्सिंटिक सेल्स। और एक इंट्रिंसिक फैक्टर भी ये करते हैं सिक्रीट। इंट्रिंसिक फैक्टर किस काम आता है, विटामिन बी ट्वेल्व का Absorption कराने कराने के लिए। और विटामिन बी ट्वेल्व किस काम आता है, इमेच्योर आरसीबी को मैच्योर करने के लिए, for, for maturation of, maturation of RBC. RCB नहीं भैया, मैं चल रहे हैं आजकल आरबीसी, ठीक है, आरबीसी। तो एचसीएल जो है उसकी जो, जो है पीएच है वो कितनी है, 1.8। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि 1.8 है, आप ये बात बोल रहे हो कि हाथ डालोगे तो हाथ जल जाएगा, तो वो तो पेट के अंदर है, तो पेट क्यों नहीं जलता? तो पेट इसलिए नहीं जलता क्योंकि उसके म्यूकस की लाइनिंग है, म्यूकस की कवरिंग है, अपनी जो स्टोमक की जो वॉल है अंदर उसमें म्यूकस और बाइकार्बोनेट की कवरिंग है, तो वो किसके, किससे बचा कर रखती है, इस पीएच से बचा कर रखती है अपनी जो स्टोमक की वॉल को।
ठीक है। अब एच सी एल जो है, ये जितनी हाईली एसिड, हाईली एसिडिक जो एच सी एल है, ये काम किस आती है, वो किस काम आती है वो देख लेते हैं अपन। ये जो पेप्सिनोजन है, नाम से पता लग रहा है आपको कि ये इनएक्टिव है, ठीक है, ये इनएक्टिव है, पेप्सिनोजन है, ये क्या है, इनएक्टिव है। इसको एक्टिव करने के लिए, इसको एक्टिवेट करने के लिए, ठीक है, इसको एक्टिवेट करने के लिए एच सी एल की जरूरत होती है। पेप्सिनोजन को अगर पेप्सिनोजन को जब एच सी एल के साथ अपन एच सी एल का एक्सपोजर मिलेगा तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, पेप्सिन के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, पेप्सिन के अंदर ये कन्वर्ट हो जाएगा। जो पेप्सिनोजन है जब उसको एच सी एल का एक्सपोजर मिलेगा तो वो पेप्सिन के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। इसका काम पता चल गया आपको कि एच सी एल किस काम आएगा। पेप्सिनोजन पेप्टिक या फिर चीफ सेल से निकलता है, ये इनएक्टिव है, इसको एच सी एल का जैसे ही अपन एक्सपोजर देंगे तो ये पेप्सिन के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। एक हार्मोन प्रेजेंट होता है rennin, R E double N I N, ठीक है, एक rennin R E N I N आप एक्सक्रीशन वाले चैप्टर में भी पढ़ोगे तो ये R E double N I N है, स्पेलिंग का फर्क है, ध्यान में रखना। रेनिन, ठीक है, ये क्या है, प्रोटियोलाइटिक एंजाइम है, मतलब प्रोटियोलाइटिक मतलब प्रोटीन को तोड़ेगा, ठीक है, कौन सी प्रोटीन को तोड़ेगा, मिल्क प्रोटीन को तोड़ेगा। और ये कहाँ प्रेजेंट होता है, रेनिन एडल्ट्स के अंदर प्रेजेंट नहीं होता, आप और मेरे अंदर प्रेजेंट नहीं है, ये इन्फेंट्स के अंदर प्रेजेंट होता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा दूध वही पीते हैं, उनका तो मतलब ज़िंदगी दूध पर चलती है, वो कहाँ खाना खाते हैं बेचारे, तो उनके लिए भगवान ने क्या दिया है, रेनिन दिया है, ठीक है, रेनिन दिया है। ये रेनिन क्या करता है, प्रोटियोलाइटिक एंजाइम है, अच्छे से digestion करा देता है मिल्क का, डाइजे for digestion of milk protein. Milk protein कौन सी होती है, केजिन प्रोटीन को मिल्क प्रोटीन होती है, ठीक है। फिर है पेंक्रियाटिक एंजाइम्स। पेंक्रियाटिक एंजाइम्स की बात कर लेते हैं। पेंक्रियाटिक एंजाइम है ट्रिप्सिनोजन, ठीक है। अब एंटेरोकाइन, देखो ट्रिप्सिनोजन जो है, ट्रिप्सिनोजन जो है वो एंटेरोकाइनेज के साथ के, जैसे एंटेरोकाइनेज आएगा साथ में तो क्या हो जाएगा, वो ट्रिप्सिनोजन नाम से पता लग रहा है आपको क्या है, ट्रिप्सिनोजन जो है वो नाम से पता लग रहा है आपको क्या है, इनएक्टिव फॉर्म के अंदर है। जैसे ही एंटेरोकाइनेज आएगा तो वो किसके, वो एक्टिवेट हो जाएगा और वो ट्रिप्सिन के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो ट्रिप्सिन जो है वो दूसरे एंजाइम्स को, दूसरे एंजाइम्स को क्या करेगा, दूसरे एंजाइम्स को एक्टिवेट करेगा, एंजाइम्स को एक्टिवेट करेगा, एक्टिवेट करेगा, ठीक है, दूसरे एंजाइम्स को एक्टिवेट करेगा, एक्टिवेट अदर एंजाइम्स, ठीक है। अब ये जो टेबल है ना, ये आपकी सारी की सारी प्रॉब्लम है ना वो सोल्व करके रख देगी ये टेबल। ये बस इसको आप थोड़ा सा ध्यान से समझ लेना। ये जो टेबल है ना आपकी सारी की सारी प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, वो सारी ये जो आ, कौन सा आपका एंजाइम कहाँ प्रेजेंट होता है, कौन सा कहाँ प्रेजेंट होता है, ये सारी आपकी प्रॉब्लम सोल्व होने वाली है। तो कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट है, इसके लिए, इसके लिए एंजाइम कहाँ कहाँ प्रेजेंट होता है, इसके digestion के लिए कहाँ कहाँ एंजाइम प्रेजेंट होता है, माउथ के अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है। आपने तीन स्ट्रक्चर, चार स्ट्रक्चर लिख रखे हैं अपने, माउथ, स्टोमक, पेंक्रियाज और सकस एंटेरिकस, ठीक है। माउथ के अंदर कार्बोहाइड्रेट के लिए क्या है, सलाइवरी एमाइलेज प्रेजेंट है, ठीक है बात है भैया।
फिर स्टोमक के अंदर कार्बोहाइड्रेट के लिए कुछ नहीं होता, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट के लिए माउथ के अंदर तो सलाइवरी अमाइलेज प्रेजेंट है, लेकिन स्टोमक के अंदर, स्टोमक के अंदर कुछ प्रेजेंट नहीं होता, मतलब कार्बोहाइड्रेट का स्टोमक के अंदर कुछ नहीं होगा, ठीक है। जैसा माउथ के अंदर से निकलेगा तो स्टोमक के अंदर भी वैसा ही रहेगा वो, ठीक है। फिर पेंक्रियास की बात करते हैं। पेंक्रियास के अंदर क्या होता है, पेंक्रियाटिक जूस, पेंक्रियास के अंदर क्या होता है, पेंक्रियाटिक अमाइलेज प्रेजेंट होता है, ठीक है। पेंक्रियास के अंदर पेंक्रियाटिक अमाइलेज प्रेजेंट होता है, मतलब यहाँ तो कुछ होगा कार्बोहाइड्रेट का। फिर है सकस एंटेरिकस। सकस एंटेरिकस कहाँ से निकलता है ये? सकस एंटेरिकस स्मॉल इंटेस्टाइन का जो जूस होता है ना, उसको सकस एंटेरिकस बोलते हैं। अलग अलग सकस एंटेरिकस क्या है, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर जो जूस है उसके, उसको सकस एंटेरिकस बोलते हैं। उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट के लिए क्या क्या है, माल्टेज है, लैक्टेज है, सुक्रेज है। कोई इश्यू नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से तो। अपन ने कार्बोहाइड्रेट की बात कर ली कि माउथ के अंदर क्या प्रेजेंट है, स्टोमक के अंदर क्या है, पेंक्रियास के अंदर क्या है, सकस एंटेरिकस के अंदर क्या है। फिर अपन बात करेंगे प्रोटीन्स की। प्रोटीन्स की बात करें भैया तो प्रोटीन्स के लिए माउथ के अंदर कुछ नहीं है, तो माउथ के अंदर प्रोटीन जैसी है, जैसी अपन ने प्रोटीन खाई है वैसी की वैसी रहेगी, उसके अंदर कोई चेंजेस नहीं होने वाले हैं। स्टोमक के अंदर तो लेकिन प्रोटीन के लिए पेप्सिन प्रेजेंट है, स्टोमक के अंदर पेप्सिन प्रेजेंट है। अभी मैंने आपको बताया ना कि पेप्सिनोजन होता है, एचसीएल के जैसे एक्सपोजर आएगा पेप्सिन के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, तो वो कहाँ प्रेजेंट है, स्टोमक के अंदर तो पेप्सिन प्रेजेंट है, मतलब यहाँ तो प्रोटीन का कन्वर्जन होगा, यहाँ पर प्रोटीन जैसी थी वैसी तो नहीं रहेगी। फिर पेंक्रियाज है, पेंक्रियाज के अंदर क्या है, ट्रिप्सिन है, काइमोट्रिप्सिन है और कार्बोक्सी पेप्टाइडेज है, तीन चीजें प्रेजेंट हैं। फिर सकस एंटेरिकस है, उसके अंदर डाई पेप्टाइडेज प्रेजेंट है। फिर न्यूक्लिक एसिड की बात कर लेते हैं, माउथ के अंदर न्यूक्लिक एसिड के लिए कुछ नहीं है, तो कुछ नहीं है तो माउथ के अंदर जैसी न्यूक्लिक एसिड अपन ने खाई है वैसी की वैसी रहेगी, स्टोमक के अंदर भी वैसी की वैसी रहेगी क्योंकि कुछ नहीं है न्यूक्लिक एसिड के लिए। फिर पेंक्रियास की बात करें तो पेंक्रियास के अंदर न्यूक्लियेजेस प्रेजेंट है, तो यहाँ पर मतलब कुछ चेंजेस आएंगे। वो चेंजेस क्या आएंगे वो मैं अभी बताने वाला हूं, एक बार आप ये देख लो। चेंजेस आएंगे मतलब न्यूक्लियेजेस प्रेजेंट है तो चेंजेस आएंगे। सकस एंटेरिकस के अंदर न्यूक्लियोटाइडेजेस प्रेजेंट है और न्यूक्लियोसाइडेज प्रेजेंट है, मतलब यहां पर भी चेंज तो होगा। फिर बात करें फेट की, तो फेट के लिए माउथ के अंदर तो कुछ नहीं है, तो कुछ नहीं है तो जैसा फेट अपन ने खाया है फूड के अंदर वैसा का वैसा फेट रहेगा, अपने माउथ से जैसे ही वो बोलस जाएगा स्टोमक के अंदर तो वैसा का वैसा रहेगा, जैसा फेट अपन ने खाया है वैसा रहेगा, कोई चेंजेस उसके अंदर नहीं आएंगे। स्टोमक के अंदर क्या प्रेजेंट है, गैस्ट्रिक लाइपेज प्रेजेंट है, मतलब कुछ तो चेंजेस आ सकते हैं। पेंक्रियाज है उसके बाद में, पेंक्रियाज के अंदर पेंक्रियाटिक लाइपेज प्रेजेंट है, मतलब चेंजेस आएंगे। फिर है सकस एंटेरिकस, उसके अंदर लाइपेज प्रेजेंट है, तो यहाँ पर भी चेंजेस आएंगे। अब क्या क्या चेंजेस आएंगे वो देख लेते हैं। ये टेबल आप अच्छे से भैया देख लेना।
पॉलीसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड क्या है? कार्बोहाइड्रेट। एक एक की बात करेंगे। कार्बोहाइड्रेट क्या है? पॉलीसेकेराइड है, ठीक है। स्टार्च ये अपन ने खाया, ठीक है। अपने पास माउथ के अंदर, इसके अंदर, इसके लिए क्या है? स्लाइवरी अमाइलेज, स्लाइवरी अमाइलेज, ठीक है, यहाँ पर है। इसने 30% जो पॉलीसेकेराइड है उसको किसमें, किसमें कन्वर्ट कर दिया? डाइसेकेराइड के अंदर कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। 100% में से 30% ही किया सलाइवरी अमाइलेज ने, 30% पॉलीसेकेराइड को डाइसेकेराइड के अंदर कन्वर्ट कर दिया। डाइसेकेराइड कौन से? माल्टोज, लैक्टोज, ठीक है। अब जो अपने पास स्टोमक के अंदर कुछ नहीं है कार्बोहाइड्रेट के लिए तो कुछ नहीं होगा। पेंक्रियाज जो है उसके अंदर क्या है? पेंक्रियाटिक अमाइलेज प्रेजेंट है, तो 30% तो सलाइवरी अमाइलेज ने कर दिया था, अब बच गया कितना? 70% अनचेंज बचा हुआ है, तो 70% ये डाइसेकेराइड के अंदर कन्वर्ट कर देगा पॉलीसेकेराइड को माल्टोज और लैक्टोज के अंदर। तो अब अपना क्या होगा, 100% जो पॉलीसेकेराइड है वो डाइसेकेराइड के अंदर कन्वर्ट हो गई। अब सकस एंटेरिकस के अंदर क्या प्रेजेंट है? माल्टेज प्रेजेंट है, सुक्रेज प्रेजेंट है, लैक्टेज प्रेजेंट है। माल्टेज, सुक्रेज और लैक्टेज क्या करेंगे? मोनो जो डाइसेकेराइड है उसको मोनोसेकेराइड के अंदर कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। और ये सिंपल अब्जॉर्बेबल फॉर्म आ गई, ठीक है। ये क्या था अपना, ये, ये क्या थी? पॉलीसेकेराइड क्या है? बायोमैक्रोमोलिक्यूल, और ये क्या है? सिंपल सब्सटेंस, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट की बात कर लिया, बात करेंगे प्रोटीन की। प्रोटीन है उसके लिए माउथ के अंदर तो कुछ नहीं है, कहाँ है? स्टोमक के अंदर पेप्सिन जरूर प्रेजेंट है, तो पेप्सिन आएगा प्रोटीन के लिए। प्रोटीन जैसे ही पेप्सिन आएगा तो प्रोटीन को किसमें कन्वर्ट कर देगा? पेप्टोन्स के अंदर प्लस प्रोटियोजेस के अंदर, पेप्टोन्स प्लस प्रोटियोजेस के अंदर कन्वर्ट कर देगा पेप्सिन। फिर, फिर पेंक्रियाटिक, पेंक्रियास, पेंक्रियास के अंदर क्या है? ट्रिप्सिन है, काइमोट्रिप्सिन है और कार्बोक्सी पेप्टाइडेज है। ये तीनों जैसे ही पेप्टोन्स और प्रोटियोजेस पे रिएक्ट करेंगे तो क्या बना देंगे? डाईपेप्टाइड बना देंगे। क्या बना देंगे? डाईपेप्टाइड बना देंगे, ठीक है। अब डाईपेप्टाइड के बाद में पेंक्रियास के बाद में क्या प्रेजेंट है अपने पास? सकस एंटेरिकस, सकस एंटेरिकस के अंदर क्या प्रेजेंट है? डाईपेप्टाइडेज। डाईपेप्टाइडेज डाईपेप्टाइड पर जैसे एक्ट करेगा तो क्या किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? अमाइनो एसिड के अंदर, ठीक है। ये पूरी, ये पूरी साइकिल है, मतलब पूरी ये जो चेन है, ये पूरी चेन होती है कि मतलब कौन सा एंजाइम कहाँ पर प्रेजेंट है और को, कौन किसको कब तोड़ेगा, तो वो देख लिया, देख लिया आपने अपने। ये प्रोटीन जो है, प्रोटीन जो है वो मैक्रोमोलिक्यूल है, ठीक है, बायो मैक्रोमोलिक्यूल है। इसको मैंने कन्वर्ट कर दिया अमाइनो एसिड के अंदर, ये क्या है? सिंपल सब्सटेंस है। फिर आगे चलते हैं, फिर जो है नेक्स्ट है न्यूक्लिक एसिड। न्यूक्लिक एसिड जो है उसके लिए माउथ के अंदर तो कुछ नहीं है, स्टोमक के अंदर भी कुछ नहीं है, तो अपन भी कुछ नहीं लिखेंगे। फिर पेंक्रियास के अंदर, पेंक्रियास के अंदर न्यूक्लियेजेस प्रेजेंट है, तो न्यूक्लियेजेस की वजह से न्यूक्लिक एसिड पे जैसे न्यूक्लियेजेस ने एक्ट किया तो उसको कन्वर्ट कर दिया न्यूक्लियोटाइड्स के अंदर, ठीक है, न्यूक्लियोटाइड्स के अंदर। पेंक्रियास की बात कर ली अपन ने, फिर क्या प्रेजेंट है? न्यूक्लियोटाइडेज प्रेजेंट है सकस एंटेरिकस के अंदर और न्यूक्लियोसाइडेज प्रेजेंट है। तो क्या बन गया यहाँ पर?
जैसे ही न्यूक्लियोटाइड्स पर न्यूक्लियोटाइडेज एक्ट करेगा तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, न्यूक्लियोसाइड के अंदर कन्वर्ट होगा। और न्यूक्लियोसाइड पर जैसे ही न्यूक्लियोसाइडेज एक्ट करेगा तो ये शुगर प्लस बेस के अंदर टूट जाएगा और ये क्या होगी, सिंपल फॉर्म, ठीक है। फिर अपन बात करेंगे फेट की। तो फेट के लिए माउथ के अंदर कुछ नहीं है, स्टोमक के अंदर गैस्ट्रिक लाइपेज तो प्रेजेंट है, लेकिन वो कुछ ज़्यादा कुछ काम कर नहीं पाता। वही बात हो गई ना, बेटा तुमसे नहीं हो पाएगा, तो वो वाली बात हो गई। तो गैस्ट्रिक लाइपेज जो है इसके लक्षण ठीक नहीं है, तो इससे कुछ नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो गैस्ट्रिक जो लाइपेज है ना उसका कुछ काम ज़्यादा कुछ नहीं कर पाएगा, मतलब वो है लेकिन उससे ज़्यादा कुछ नहीं होता। तो अपन डायरेक्ट फोकस करते हैं पेंक्रियाटिक लाइपेज से। पेंक्रियाटिक जो लाइपेज है ना वो कन्वर्ट करेगा फैट को मोनोग्लिसराइड प्लस डाइग्लिसराइड के अंदर, और जो मोनोग्लिसराइड प्लस डाइग्लिसराइड है, ठीक है, इस पर एक्ट करेगी लाइपेज जो कि सक्कस एंटेरिकस के अंदर प्रेजेंट है, और इसको तोड़ देगी फैटी एसिड प्लस ग्लिसरॉल के अंदर। ये सिंपल फॉर्म आ गई, ठीक है। अब जो फैटी एसिड है, एक चीज़ देख लो आप, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल को अपन क्या क्या नहीं कर सकते, डायरेक्ट अपन एब्जॉर्ब नहीं कर सकते, तो उसके लिए भी एक मैकेनिज्म बना रखा है, ठीक है। फैटी एसिड प्लस ग्लिसरॉल को अपन को एब्जॉर्ब कराना है तो क्या करेंगे, इमल्सिफिकेशन कराएंगे बाइल, ठीक है, इमल्सिफिकेशन होगा और क्या बनेंगे, मिसेल्स बनाएंगे, ठीक है, मिसेल्स बनाएंगे। अब मिसेल्स के ऊपर क्या आएगी, प्रोटीन की कोटिंग आ जाएगी, ठीक है, मिसेल्स बनेंगे। फैटी एसिड प्लस ग्लिसरॉल का इमल्सिफिकेशन होगा बाइल के थ्रू, ठीक है। फैटी एसिड प्लस ग्लिसरॉल का क्या होगा, इमल्सिफिकेशन होगा, और इमल्सिफिकेशन होकर क्या बनेंगे, मिसेल्स बनेंगे। मिसेल्स पर प्रोटीन की कोटिंग आएगी और ये स्ट्रक्चर बनेगा काइलोमाइक्रोन्स, काइलोमाइक्रोन्स। अब जो काइलोमाइक्रोन्स हैं ये ट्रांसपोर्ट कहाँ हो जाएंगे, लिम्फ वेसल के अंदर, और लिम्फ वेसल से ही कहाँ चले जाएंगे, ब्लड के अंदर, ब्लड से कहाँ हो जाएंगे, ट्रांसपोर्ट टिश्यूज की तरफ, ठीक है। बाइल जो है, यहाँ पर बाइल वर्ड आया, और बाइल कहाँ से निकलता है, लीवर से निकलता है। तो बाइल के अंदर क्या क्या सिस्टम है वो देख लेते हैं, क्या क्या माल मसाला है देख लेते हैं। बाइल, बाइल पिगमेंट प्रेजेंट है इसके अंदर, ठीक है, बाइल पिगमेंट प्रेजेंट है, ठीक है। बाइल पिगमेंट कौन से हैं, दो पिगमेंट है, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन, ठीक है। बाइल सोल्ट्स प्रेजेंट है, कोलेस्ट्रॉल प्रेजेंट है, फोस्फोलिपिड प्रेजेंट है। अब इंपॉर्टेंट जो बात है, स्टार हैशटैग जो लगाना है भैया लगा लो, लेकिन याद रख लेना कि बाइल के अंदर कोई भी एंजाइम प्रेजेंट नहीं होता, नो एंजाइम, कोई भी एंजाइम प्रेजेंट नहीं होता, कोई भी एंजाइम नहीं प्रेजेंट होता बाइल के अंदर, कोई भी एंजाइम नहीं प्रेजेंट होता, ठीक है। ये अपन ने बात कर ली। अब बात करेंगे अपन Absorption की। Absorption की जो ये दे रखा है अपने पैराग्राफ दे रखा है, उसी को अपने सिंपल फॉर्म के अंदर रखा है कि कहाँ एक्टिव ट्रांसपोर्ट होगा, कहाँ सिंपल डिफ्यूजन होगा, कहाँ फैसिलिटेटेड होगा। तो सिंपल डिफ्यूजन के अंदर सबको पता है एनर्जी नहीं लगती, एनर्जी कोई ज़रूरत नहीं होती। फैसिलिटेटेड, फैसिलिटेटेड जो ट्रांसपोर्ट होता है ना, उसके अंदर भी एनर्जी तो नहीं लगती, लेकिन कैरियर प्रोटीन्स की ज़रूरत होती है, ठीक है, कैरियर प्रोटीन्स की ज़रूरत होती है, ये आप ध्यान में रख लेना। सिंपल डिफ्यूजन के अंदर कोई एनर्जी नहीं लगती, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन जो है उसके अंदर कैरियर प्रोटीन की ज़रूरत होती है, ठीक है।
और जो एक्टिव ट्रांसपोर्ट है ना, एक्टिव ट्रांसपोर्ट, इसके अंदर तो एनर्जी लगती है पूरी, ठीक है, एनर्जी लगेगी। अब simple diffusion, glucose simple diffusion से एब्जॉर्ब हो जाता है और ग्लूकोज जो है वो फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट भी हो जाता है, ठीक है, और एक्टिव ट्रांसपोर्ट से भी ग्लूकोज जाता है, ठीक है। तो ये तो तीनों के अंदर आएगा, तो आपको कंफ्यूज होना ही क्यों है, ठीक है। तो जैसे ही ग्लूकोज आया वो तो तीनों से होगा। अमाइनो एसिड जो है, अमाइनो एसिड वो भी तीनों से होगा, सिंपल डिफ्यूजन से भी होता है, फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट से भी होता है और एक्टिव ट्रांसपोर्ट से भी होता है। क्लोराइड जो आयन है सिंपल डिफ्यूजन से भी, सिंपल डिफ्यूजन से होता है, ये ध्यान में रख लेना। क्लोराइड आयन सिर्फ सिंपल डिफ्यूजन से होता है, फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट से कुछ नहीं होता, मतलब ग्लूकोज अमाइनो एसिड भी हो, सिर्फ ग्लूकोज और अमाइनो एसिड होता है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट से सोडियम आयन होता है, ठीक है। तो आप इसको ऐसे याद रख लो, प्लस मतलब थोड़े पॉजिटिव वाइब्स हैं, ठीक है। तो पॉजिटिव चीज़ें जहाँ पर अपन को दिखती हैं तो वहाँ पर अपन थोड़ी सी एनर्जी तो खर्च कर सकते हैं ना, कि मतलब कहाँ पर कहीं पर भी अपन को पॉजिटिव चीज़ें अपन को दिख रही हैं कि यहाँ पर अपन को फ़ायदा हो सकता है, यहाँ से अपने पास अपन पॉजिटिव चीज़ें अपने पास आ सकती हैं, तो वहाँ उसकी चीज़ के लिए तो अपन थोड़ा सा खर्चा कर सकते हैं, तो खर्चा कर सकते हैं तो एनर्जी थोड़ी लगा सकते हैं, तो एनर्जी एन प्लस आयन के लिए एनर्जी चाहिएगी। और जहाँ पर नेगेटिव है, नेगेटिव चीज़ें अपन लोगों को क्यों जाएंगे, कहाँ क्यों एनर्जी वेस्ट करेंगे, तो एनर्जी नहीं लगेगी, मतलब सिंपल डिफ्यूजन से हो जाएगा। ये Absorption की बात कर ली अपन ने। अब कहाँ कहाँ पर किस चीज़ का Absorption होगा वो चीज़ देख लेते हैं। माउथ के अंदर, माउथ के अंदर जो Absorption है वो सर्टेन ड्रग्स, कुछ ड्रग्स का Absorption होगा, बाकी कुछ नहीं होगा, ठीक है। कुछ ड्रग्स का Absorption होगा माउथ के अंदर, बाकी कुछ नहीं होगा। स्टोमक की बात करें, स्टोमक के अंदर भी कोई खास Absorption नहीं होता, वाटर का होता है, कुछ सिंपल शुगर्स का होता है और अल्कोहल का होता है, ठीक है। अल्कोहल, सिंपल शुगर और वाटर का Absorption होता है स्टमक के अंदर। स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर तो भैया मैक्सिमम Absorption है, ये बात हमने पहले भी कर ली थी कि जो स्मॉल इंटेस्टाइन है वहां पर तो मैक्सिमम Absorption होता है। लार्ज इंटेस्टाइन की बात करें, यहाँ पर वाटर का Absorption हो जाता है, मिनरल्स का और ड्रग्स का, कुछ दवाइयों का होता है, ड्रग्स का, ठीक है, और मिनरल्स का हो जाता है और वाटर का हो जाता है। ये Absorption कहाँ मिलेंगे अपन को, लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर, ठीक है। फिर बात करें अपन असिमिलेशन। असिमिलेशन मैंने आपको पहले बता दिया, जो एब्जॉर्ब्ड फूड है उसको टिश्यूज तक पहुंचाने की जो प्रोसेस है उसी को बोलते हैं अपन असिमिलेशन। फिर डिफिकेशन क्या है, जितना अब अब अपन ने मतलब खाना खाया, मान लो अपने एक के जी खाना खा लिया अपन ने, ठीक है, एक के जी खाना खा लिया, ठीक है, एक के जी खाना खा लिया, अपना मन पसंद का खाना खा लेना अभी तो, एक के जी खाना खा लिया, जो भी आपको पसंद हो वो सोच लेना, एक के जी खाना खाया आपने, एक किलो खा लिया, तो उसमें काम की चीज़ें कितनी हुई, मान लो कि 200 ग्राम काम की चीज़ें होंगी उसमें, ठीक है, एग्जाम्पल है, 200 ग्राम काम की चीज़ें हैं, तो वो काम की चीज़ें तो अपने असिमिलेट कर ली। अब जो बाकी का बच गया 800 ग्राम, ठीक है, 800 ग्राम जो कि वेस्ट है, अनडाइजेस्टेड वेस्ट है, उसको तो बाहर निकालना पड़ेगा, तो वो क्या है, डिफिकेशन।
अब प्रोटीन एक टॉपिक दे रखा है एनसीईआरटी के अंदर, protein energy malnutrition, PEM, protein energy malnutrition. तो ये दो है, दो डिजीजेज हैं, क्वाशियोरकार और मेरास्मस, ठीक है, क्वाशियोरकार और मेरास्मस, ठीक है। दोनों के अंदर क्या क्या होता है वो देख लेते हैं। प्रोटीन की डिफिशियंसी दोनों के अंदर है, ठीक है, दोनों के मेरास्मस के अंदर भी प्रोटीन की डिफिशियंसी होती है और क्वाशियोरकार के अंदर भी प्रोटीन की डिफिशियंसी होती है। अब खेल कहाँ पर होगा कि कैलोरी जो है क्वाशियोरकार क्वाशियोर कर कर एक मिनट, क्वाशियोरकार के अंदर कैलोरी जो है वो नॉर्मल होती है, क्वाशियोरकार के अंदर कैलोरी नॉर्मल होती है और मैरास्मस के अंदर कैलोरी कम होती है, ठीक है, डाउन होती है, डिक्रीज होती है, कैलोरी कम होती है, ठीक है। प्रोटीन तो दोनों के अंदर कम होती है, क्वाशियोरकार मैरास्मस के अंदर प्रोटीन के अंदर तो कंफ्यूज होना नहीं, दोनों के अंदर कमी है। कैलोरी जो है क्वाशियोरकार के अंदर नॉर्मल है और मैरास्मस के अंदर कैलोरी कम है, ठीक है। और ये चीज़ है, क्वाशियोरकार जो है वो more than one year age वालों के अंदर होता है, मतलब जो बच्चा एक साल से बड़ा है उसके अंदर ही क्वाशियोरकार अपन को देखने के लिए मिलता है। क्वाशियोरकार कहाँ मिलता है? एक साल से बड़ा बड़े बच्चे के अंदर अपन को क्वाशियोरकार देखने के लिए मिलता है। और मरास्मस कहाँ मिलता है अपन को? लेस देन वन ईयर, ठीक है, एक साल से छोटे बच्चे के अंदर, एक साल से छोटे बच्चे के अंदर अपन को क्या मिलता है? मैरास्मस मिलता है। एक साल से छोटे बच्चे के अंदर अपन को मिलता है मैरास्मस, और मोर देन वन ईयर, एक साल से बड़े बच्चे के अंदर अपन को मिलता है क्वाशियोरकार, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज देख लो, क्वाशियोरकार के अंदर स्टिल फैट इज लेफ्ट, ठीक है, क्वाशियोरकार के अंदर कैलोरी नॉर्मल है तो फैट जो है अभी भी उसके अंदर बची हुई है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होगी? एडेमा और स्वेलिंग हो जाएगी बच्चे के अंदर, ये इस क्वाशियोरकार वाले जो जिसके अंदर की क्वाशियोरकार होता है उसके अंदर। और मैरास्मस जो है वो कैसे होता है, मतलब क्यों हो जाता है, तो वो होता है वेरी अर्ली सेकेंड प्रेगनेंसी। मान लो कोई भी मदर है, कोई मदर है, ठीक है, उसकी अभी फर्स्ट प्रेगनेंसी हुई है, फर्स्ट प्रेगनेंसी हुई है, ठीक है, पर जो फर्स्ट प्रेगनेंसी है वो कंप्लीट हुई है, फर्स्ट प्रेगनेंसी कंप्लीट हुई है और जो पहला बेबी है वो डिलीवर हुआ है, ठीक है, तो उसके जस्ट बाद में ही अगर, अगर, अगर सेकंड प्रेगनेंसी हो जाए, सेकंड प्रेगनेंसी हो जाए, ठीक है, अगर जस्ट बाद में सेकंड प्रेगनेंसी हो जाए तो क्या हुआ, अभी अभी जस्ट, जस्ट एक बेबी डिलीवर हुआ है तो क्या हुआ, मदर, देखो जब प्रेगनेंसी होती है उस टाइम पे जो बच्चा है वो सारे, सारे न्यूट्रिएंट्स कहाँ से लेता है, मदर से ही लेता है, ठीक है, मदर से ही लेता है। तो अब जस्ट बाद में ही सेकंड, सेकंड प्रेगनेंसी हो गई तो मदर को टाइम ही नहीं मिला रिकवर करने के लिए, वो सारी चीज़ें जो प्रोटीन वगैरह है, वो सारे न्यूट्रिएंट्स वगैरह है, वो सारे मिलने के लिए, जो रिकवर, वो चीज़ें रिकवर करने के लिए टाइम ही नहीं मिला, ठीक है, तो वो टाइम नहीं मिला तो जो सेकंड बेबी आएगा उसके अंदर ये प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिलेंगी, उसको न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाएंगे सेकंड प्रेगनेंसी के दौरान, ठीक है, और उस बच्चे के अंदर ये कंडीशन देखने के लिए मिलेंगी मैरास्मस वाली, ठीक है। अब बात करेंगे अपन disorders of digestivesystem. Digestivesystem के डिसऑर्डर क्या क्या है, पहला आप देख लो जॉन्डिस।
जॉन्डिस, ठीक है, जॉन्डिस के अंदर क्या आता है, the liver is affected. Jaundice के अंदर जो है लीवर अफेक्ट होती है, इसके अंदर skin and eyes turn yellow due to the deposit of bile pigment. और बाइल पिगमेंट कहाँ से निकलता है, लीवर से निकलता है, बाइल निकलता है, बाइल के अंदर बाइल पिगमेंट होता है, बिलीवर, बिलीवर्डिन और बिलीरुबिन, ठीक है। इसके अंदर लीवर अफेक्ट होती है जॉन्डिस के अंदर। जॉन्डिस को क्या बोलते हैं, पीलिया, ठीक है। पीलिया के अंदर सबको पता है स्किन का कलर और जो आंखों का कलर वो कैसा होता है, पीला हो जाता है, यही है जॉन्डिस। फिर है वोमिटिंग। वोमिटिंग क्या है, it is the ejection of stomach content through the mouth. This reflex action is controlled by the vomit centre in the medulla. A, a feeling of nausea preceding, precedes vomiting, ठीक है। क्या होता है कि जो वोमिटिंग क्या होती है सबको पता है भैया कि जो स्टोमक का जो कंटेंट है वो मुंह के थ्रू बाहर आ जाएगा, उसको अपन वोमिटिंग बोलते हैं। इसको कंट्रोल जो ये रिफ्लेक्स एक्शन है, ये मतलब जो वोमिटिंग का जो काम काज है वो कौन देखता है, मेडुला के अंदर देखा जाता है। वोमिट मेडुला के अंदर वोमिट सेंटर प्रेजेंट होता है, वो सारा काम काज देखता है। अब ये होता क्या है, पहले अपन को ऐसा लगता है कि अपना जी घबरा रहा है, ठीक है, मतलब थोड़ा अजीब सा लगता है और फिर वॉमिट हो जाती है। तो ये लिख रखा है a feeling of nausea, a feeling of nausea preceding vomiting. फिर है डायरिया। डायरिया सबको पता है क्या होता है, the abnormal frequency of bowel movement and increased liquidity of faecal discharge is known as diarrhoea. It reduces the absorption of food, ठीक है। डायरिया क्या होता है कि जो बोवेल मूवमेंट है अपने, ठीक है, वो उनकी फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो जाती है और जो फीकल जो मैटर है उसके अंदर लिक्विडिटी आ जाती है, ठीक है, उसी को डायरिया बोलते हैं, ठीक है। It reduces the absorption of food. इससे क्या होता है कि जो फूड का जो Absorption है वो कम हो जाता है, ठीक है, जैसे खाया वैसे वो निकल जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें डायरिया, ठीक है, बहुत बार जाना पड़ता है इसके लिए। कॉन्स्टिपेशन क्या होता है, it, uh, in constipation the faeces are retained within the colon and as the bowel movements occur irregularly. Constipation के अंदर क्या होता है कि जो, uh, फीकल मैटर है वो रिटेन रहता है, अंदर ही रहता है, कोलन के अंदर ही रह जाता है, क्योंकि जो, uh, जो बोवल मूवमेंट्स हैं वो इरेगुलर हो जाते हैं, तो क्या होता है जो फीकल मैटर है वो कोलन के अंदर ही रिटेन हो जाता है। फिर है इंडाइजेशन, ठीक है, indigestion. In this condition the food is not properly digested leading to feeling of fullness. इसके अंदर क्या होता है, जो फूड अपने खाया है ना वो प्रॉपरली डाइजेस्ट होता नहीं और अपन को लगता है पेट भरा भरा लगता है, मतलब कि हाँ यार मन ही नहीं कर रहा, खाना खाया भी नहीं लेकिन फिर भी मन नहीं कर रहा, ठीक है, क्योंकि वो पहले वाला ही डाइजेस्ट सही से नहीं हो पाया। This causes the indigestion as are inadequate enzymes secretion, क्योंकि ये किससे होता है कि अगर एंजाइम जो सिक्रीशन है वो इनएडिक्वेट है, मतलब सही से एंजाइम सिक्रीशन नहीं हो रही, या फिर किसी को टेंशन है, मतलब एंजाइटी वगैरह है, या फिर फूड पॉइजनिंग है, मतलब उल्टा सीधा खाना खा लिया, ठीक है, ओवर ईटिंग कर ली, वो समोसे खाने का मन हो रहा है और खा गए बीस तीस समोसे और फिर हो जाता है वो इंडाइजेशन। तो ये स्पाइसी फूड ज़्यादा खा लेंगे तो भी इंडाइजेशन हो जाती है। तो ये चैप्टर अपना हो गया कंप्लीट। इसके जो हैंड रिटन नोट्स हैं वो आपको मिल जाएंगे Telegram चैनल पर। यहाँ पर आपको, आ, स्क्रीन पर Telegram चैनल का लिंक, आ, जो यूज़र नेम है वो और Insta हैंडल का आपको दोनों के हैंडल्स आ रहे होंगे। Telegram पे आप ज्वाइन कर लेना, Insta पे फॉलो कर लेना। Telegram पे आपको पीडीएफ वगैरह मिल जाएंगी, Short Notes वगैरह, ट्रिक्स वगैरह, ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी, आ, आ, फॉर्मूला शीट्स मिल जाएंगी। और इंस्टाग्राम पे आपको क्या मिल जाएंगे, आपको, आ, न्यूमेरिक्स मिल जाएंगी, ट्रिक्स मिल जाएंगी, आपको फ्लैश कार्ड वगैरह मिल जाएंगे, तो वहाँ पर भी आप फॉलो कर सकते हो।
लेक्चर कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बता देना, लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर लेना। बाकी सारे चैप्टर क्लियर करेंगे, केमिस्ट्री बायो पूरी उड़ाएंगे, ठीक है। और एग्जाम बहुत पास आई है, अच्छे से पढ़ना है डेडिकेशन के साथ में, बिल्कुल। Thank you so much.